तो आज की क्लास में हमें दो ट्रांजिशन पढ़ने हैं और इसी के साथ हमारा रेगुलेशन खत्म हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा, जी टू एम और मेटाफेज टू एनाफेज ट्रांजिशन, दो ट्रांजिशन पढ़ने हैं। इसके बाद कल एक क्लास होगी और उस क्लास में मैं आपको चेक पॉइंट रेगुलेशन पढ़ा दूंगी, लेकिन ये जो फेजेस के रेगुलेशंस हैं वो आज की क्लास में हमारे खत्म हो जाएंगे। ठीक, तो जी टू एम और मेटाफेज टू एनाफेज ट्रांजिशन देखना है। अब ये आपकी कल वाली ही स्लाइड है जिसके लिए एक आपको ट्रिक बताई गई थी। ट्रिक क्या थी? द एंटरटेनर एक्टर अमिताभ बच्चन, यही वाला था ट्रिक, तो बस उसी को लिख लीजिए फिर से, द एंटरटेनर एक्टर अमिताभ बच्चन, जिनका घर का नंबर क्या था, four six two two one one, यही था। तो बस इसी से आपको फिर से देख लेना है, क्योंकि आज हम कहाँ पहुंचे हैं, आज हमें जाना है जी टू एम और एम फेज पे। तो जब भी हम बात करें तो हमें कुछ इस साइक्लिन और सीडीके की ज्यादा जरूरत पड़नी है, क्योंकि ये आपका एम फेज का था, इसको आप जी टू एम या तो एम फेज साइक्लिन कह सकते हैं। तो इसी कॉम्प्लेक्स को हमें आज के टाइम में देखना है कि ये कैसे काम करेगा, इसका कैसे एक्टिवेशन होना है, कैसे इनएक्टिवेशन होना है। ठीक, तो ये हमारी कहानी रहेगी आज की। ये वाला डायग्राम भी कल आपने देखा था, मैंने आपको बताया था कि कैसे अगर आपको साइक्लिन और सीडीके के कॉम्प्लेक्स को एक्टिवेट करना है तो एक तो फॉस्फोराइलेशन था, डीफॉस्फोराइलेशन था। तो फॉस्फोराइलेशन हम 160 थ्रियोनिन अमाइनो एसिड्स पर कर रहे थे, एंजाइम हो रहा था आपका सीडीके एक्टिवेटिंग काइनेज एंजाइम था, जिसे सीएके या cyclin dependent CDK activating kinase कह सकते हैं, सीएके था। और उसके बाद आपको इनहिबिटरी फॉस्फेट को भी तो रिमूव करना था, तो याद है थ्रियोनिन था, टायरोसिन था, इन दोनों को अगर आपको रिमूव करना है तो फॉस्फेटेज यूज करना पड़ेगा, और कौन सा फॉस्फेटेज होना चाहिए, सीडीसी 25 था। और वी काइनेज इसी को फिर से इनहिबिट करने के लिए इस पे फॉस्फेट ऐड कर देता है, और जैसे ही फॉस्फेट रिमूव हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आपका एक्टिव कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो रहा था। ये मैंने कल की क्लास में ही आपको समझा दिया था। तो बस इसी कॉम्प्लेक्स का देखना है कि कब इनएक्टिवेशन होगा, कब एक्टिवेशन होगा, और जब ये कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट होगा, क्योंकि जैसे माइटोटिक साइक्लिन की बात हो रही है, मतलब यहाँ पे क्या होगा, साइक्लिन बी होगा, यहाँ पर आपका साइक्लिन बी होगा और ये होगा सी डी के वन।
तो जब ये पूरा कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट होता है तो ये क्या करता है, इसके क्या कंसिक्वेंसेस होते हैं, ठीक, तो बस उसी के बारे में हमें देखना है। तो पहले बेसिक जान लेते हैं जी टू एम ट्रांजिशन क्या होता है। सिंपल डेफिनेशन है इसकी कि सेल का शिफ्ट होना फ्रॉम जी टू फेज से M phase, that is called G to M transition. यहां पर एक्टिवेट किया जाता है एक कॉम्प्लेक्स को जिसमें सी डी के वन होता है और साइक्लिन बी होता है, और इसी को कलेक्टिवली कहा जाता है C D cyclin B and C D K one complex. यहां पर कुछ इनहिबिटरी फॉस्फेट होते हैं, तो the activation is tightly regulated by the removal of inhibitory phosphorylation. तो इनहिबिटरी फॉस्फोराइलेशन आपके 14 एंड 15 पर था, अब भी हमने देखा 14 पे थ्रियोनिन था और 15 पे आपका था टायरोसिन। इन दोनों को हमें रिमूव कर देना है। तो जैसे ही आप इस पूरे कॉम्प्लेक्स को एक्टिव कर लेते हो तो कुछ स्ट्रक्चरल चेंज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं स्ट्रक्चरल चेंज सेल में? एक तो क्रोमोसोम कंडेंस करना शुरू कर देगा, न्यूक्लियर एनवेलप ब्रेकडाउन हो जाएगा and reorganisation of the cytoskeleton. ये तीनों के तीनों चीज हमने कहाँ पढ़ी थी? प्रोफेज में, अगर आपको याद हो प्रोफेज में ही ये सारी चीजें हो रही थी, तो प्रोफेज में ये हमने पढ़ा हुआ था। साथ ही साथ प्रोफेज मतलब कि इनिशिएशन ऑफ एम फेज, ये भी हम कह सकते हैं। तो कहने का मतलब क्या है कि जब आप इस पूरे कॉम्प्लेक्स को एक्टिवेट कर देंगे तो फेज जी टू से एम फेज में शिफ्ट होगी। तो जैसे ही एम फेज में आ रही है तो पहला काम क्या है, जो आपके थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर थे, ये मैंने आपको एम फेज के कैरेक्टर में बताया था कि जो आपके थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है प्रोफेज में उनको कंडेंस किया जाता है। At the same time nuclear membrane को क्या करना है, डिसरप्ट करना है। ऑर्गेनल जैसे आपके गोल्जी बॉडी थे, ईआर थे, ये सारे डिसरप्ट होने लगेंगे। साइटोस्केलेटन भी आपके डिसरप्ट होने लगते हैं। तो ये सारे कैरेक्टर आपके एम फेज में होने चाहिए, तभी जाके ना सेल क्या करेगी, आगे जाके डिवाइड होगी। तो प्रोफेज में ये सब हो जाएगा, एम फेज में ये सब होगा, फिर आगे चल के क्रोमोसोम का सेपरेशन किया जाएगा। टीलोफेज में सारी ऑर्गेनल है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, इनको रीअसेंबल किया जाएगा और उसके बाद साइटोकाइनेसिस होगी और सेल हो जाती है डिवाइड। तो बस ये वही कहानी है जो हमने डिवीजन के दौरान पढ़ी हुई थी। अब जरा अगर हम जी टू एम ट्रांजिशन की बात करें तो ये डायग्राम देखने में बड़ा कॉम्प्लेक्स सा लगता है, लेकिन बहुत सिंपल डायग्राम है, ठीक है।
यहां पर बस एक चीज बताई जा रही है कि जो आपका मेन कॉम्प्लेक्स है दैट इज साइक्लिन बी और सी डी के वन, इसको कैसे आपको एक्टिव करना है, क्योंकि जब वो एक्टिव होगा तभी जाके आपकी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर होगी, डिसअसेंबल होगी और क्रोमोसोम का कंडेंसेशन होगा। क्योंकि मेजोरिटी में हमें दो चीजें ही करनी है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को डिसअसेंबल करना है और क्रोमोसोम को कंडेंस करना है, यही चीजें हमें करनी है। तो ये कब होंगी? जब आपका साइक्लिन सी डी के का कॉम्प्लेक्स जो है एक्टिवेट होगा। और कौन सा साइक्लिन? साइक्लिन बी और सी डी के वन। यहां पर सारे फुल फॉर्म लिखे हुए हैं, कुछ आपके आएंगे टर्म, जैसे एक होता है पी एल के फोर, इसको कहा जाता है पोलो लाइक काइनेज फोर। इसके बारे में हमने कल भी देखा हुआ था थोड़ा सा कि एक अरोरा काइनेज था, एक पोलो लाइक काइनेज था, जब मैं आपको कोहेजिन का डायग्राम बता रही थी, तो ये वही वाला है, ठीक। इसके बाद एक है पिन वन, इसे पेप्टाइल प्रोलाइल सिस ट्रांस आइसोमेरेज कहते हैं। आपको याद है ये जब हम प्रोटीन फोल्डिंग देख रहे थे ईआर में, तब हमने पेप्टाइल प्रोलाइल सिस ट्रांस आइसोमेरेज का इस्तेमाल किया था। एक होता है पीबीडी, इसको कहा जाता है फॉस्फो बाइंडिंग डोमेन। तो ये तीन यहाँ पर आपको बीच में शॉर्ट फॉर्म मिलेंगे, तो उन्हीं का मैंने यहाँ फुल फॉर्म मेंशन करा है। अब देखिए कहानी कैसे शुरू होनी है। कहानी जो आपका कॉम्प्लेक्स होता है हमेशा की तरह, जैसे प्रीवियसली हमने कल की क्लास में भी देखा था कि सारे कॉम्प्लेक्स पहले इनएक्टिव होते हैं, उनको तब एक्टिव किया जाएगा जब उनकी जरूरत होगी। ऐसे ही हो रहा था कि साइक्लिन को सिंथेसाइज किया जा रहा था, रेटिनोब्लास्टोमा भी वही करता है, स्टार्टिंग में आपके ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर को होल्ड करके रखता है और जब साइक्लिन ए और ई की जरूरत होगी तो उसको फ्री कर दिया जाएगा। वो जैसे ही साइक्लिन ए और ई को सिंथेसाइज करेगा तो फाइनली आपका क्या एक्टिवेशन हो जाता है कॉम्प्लेक्स का। और जो कॉम्प्लेक्स बना हुआ है, जैसे साइक्लिन ई था, ए था, उसके साथ सी डी के टू था, तो वो कॉम्प्लेक्स बन चुका है, लेकिन अगर आपको उसको भी इनहिबिट करके रखना है तो पी ट्वेंटी सेवन आप लेके आए थे, जैसे ही बाइंड कर दिया था तो वो कॉम्प्लेक्स आपका इनहिबिट था। तो यहां पर भी वैसा एक इनहिबिशन होना है, लेकिन ये इनहिबिशन आपकी बहुत जान पहचान वाला है क्योंकि इसको आपने पहले भी पढ़ लिया है, तो ज्यादा मेहनत नहीं लगने वाली है। तो जरा देखने की कोशिश करिएगा। सबसे पहले हम बात करें कॉम्प्लेक्स की, तो कॉम्प्लेक्स में क्या क्या होगा? एक तो सीडी के होगा, तो सीडी के आपका रहने वाला है यहां पर वन, और साइक्लिन क्या रहेगा बी। तो साइक्लिन बी और सीडी के वन का ये कॉम्प्लेक्स बना हुआ है। तो ये है आपका कॉम्प्लेक्स, दैट इज कॉम्प्लेक्स जो अभी इनएक्टिव है। इनएक्टिव अब ये क्यों हो सकता है? इनएक्टिव ये तब होगा जब इसमें फॉस्फोराइलेशन ना हुआ हो, at the same time dephosphorylation ना हुआ हो। तो इसका मतलब क्या है कि जो सीडीके है, सीडीके के ऊपर आपका टायरोसिन अमाइनो एसिड जो था और थ्रियोनिन था, दैट इज 14 थ्रियोनिन और टायरोसिन 15, यहां पर अभी भी फॉस्फेट ऐड है। तो जब ये फॉस्फेट ऐड होंगे तो ये आपका कॉम्प्लेक्स इनएक्टिव होगा, क्योंकि अभी आपने क्या करा है कि सीडीके पर किसी तरीके से डीफॉस्फोराइलेशन नहीं करा है, तो ये कॉम्प्लेक्स है इनएक्टिव। तो इनएक्टिव कर रहा है तो यहाँ पे मतलब कि क्या होगा, वी वन होगा। ये वी वन काइनेज ही तो काम कर रहा था, दैट इज वी वन काइनेज, और ये वी वन काइनेज यहाँ पे फॉस्फेट दे रहा है, और फॉस्फेट जैसे ही ये ऐड कर रहा है तो क्या हो रहा है कि काइंड ऑफ आपका इनएक्टिवेशन है कॉम्प्लेक्स में। तो पहला काम क्या है कि पहला काम है कि इन फॉस्फेट को रिमूव करिए। तो फॉस्फेट को रिमूव करने के लिए आपको एक फॉस्फेटेज चाहिए होगा। तो पहला जो कहानी शुरू होगा कि फॉस्फेट को रिमूव करना है। तो चलिए भाई फॉस्फेट को रिमूव करते हैं। तो फॉस्फेट को रिमूव करने के लिए सी डी सी 25 कल की क्लास में हमने देखा था कि यहां पर आने वाला है सी, सी डी सी 25। इसके दो आइसोफॉर्म होते हैं, एक तो सी होता है और एक होता है बी। तो सी डी सी 25 आएगा जो इस पूरे फॉस्फेट को करेगा रिमूव, लेकिन स्टार्टिंग में ये सी डी सी 25 भी कैसा होता है, इनएक्टिव होता है। कैसे इनएक्टिव होगा जरा देखिएगा। मान के चलिए ये है आपका सी डी सी 25 और ये कौन सा आइसोफॉर्म है, बी है। तो ये जो बी है ये इनएक्टिव होता है इनिशियली। इनएक्टिव क्यों होता है? क्योंकि यहां पर एक प्रोटीन होता है, इसमें लगा हुआ है एक प्रोटीन, उस प्रोटीन का नाम होता है 1433। ये जो यहां पर डायग्राम है, ठीक है, दैट इज 1433, 14 3 एंड 3। तो जब ये इसके साथ बाइंड करे रहता है ना, तो आपका ये सी डी सी 25 बी है इनएक्टिव। तो पहले इसको आपको इनएक्टिव एक्टिव करना होगा, क्योंकि जब आपका सी डी सी 25 एक्टिव होगा तब जाके ये फॉस्फेट को रिमूव करेगा और आपका कॉम्प्लेक्स बनेगा एक्टिव। तो पहले हम क्या करेंगे, इसको एक्टिव करेंगे। तो इसको एक्टिव करने के लिए, एक्टिव करने के लिए करना पड़ेगा फॉस्फोराइलेशन।
तो फॉस्फोराइलेशन करा देंगे। तो फॉस्फोराइलेशन किस पे कराना है? C D C twenty five B पे। C D C twenty five B पे हमने करा दिया फॉस्फोराइलेशन। जब ये फॉस्फोराइलेशन हुआ तो ये कॉम्प्लेक्स हो चुका है आपका एक्टिव। अब जब ये आपका प्रोटीन आप कह सकते हैं दैट इज फॉस्फेटेज है, ये हो चुका है एक्टिव। जब ये एक्टिव हुआ तो अब ये क्या करेगा, इजीली फॉस्फेट को रिमूव करेगा। तो जैसे ही एक्टिव हुआ तो ये जाके यहाँ पे अटैक करने वाला है। तो एक्टिव जैसे हुआ तो ये क्या करेगा, रिमूव कर देगा, क्योंकि फॉस्फेटेज है तो रिमूव करेगा किसको, फॉस्फेट को। फॉस्फेट को रिमूव करेगा एट 14 एंड 15 पोजीशन। जो 15 एंड 14 पोजीशंस पे आपका फॉस्फेट था उसको कर दिया इसने रिमूव। तो जैसे ही रिमूव किया तो अब क्या बनेगा, आपका एक्टिव कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो फाइनली आपका ये जो इनएक्टिव कॉम्प्लेक्स था ये हो चुका है एक्टिव। तो एक्टिव कॉम्प्लेक्स बन चुका है और एक्टिव कॉम्प्लेक्स भी किसका बना हुआ है आपका, साइक्लिन बी का प्लस सी डी के वन। तो इतनी कहानी समझ में आई। और ये कहानी बिल्कुल आपकी पुरानी वाली ही कहानी है। कल की क्लास में मैंने आपको डायरेक्ट समझा दिया था कि वी वन काइनेज है जो काइंड ऑफ इनहिबिटरी काइनेज होता है और इसका काम होता है कॉम्प्लेक्स को इनहिबिट करना। और फिर मैंने आपको डायरेक्ट बताया था कि C D C twenty five है जो फॉस्फेटेज की एक्टिविटी को रखता है, फॉस्फेट को रिमूव करेगा और कॉम्प्लेक्स आपका एक्टिव हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर उसी चीज को हमने डिटेल में थोड़ा देखा कि जो C D C twenty five है वो भी इनिशियली इनएक्टिव होता है। इनएक्टिव क्यों होता है? क्योंकि एक प्रोटीन होता है जिसको फोर्टीन थ्री थ्री कहा जाता है, ये बेसिकली C D C twenty five B को इनहिबिट करके रखता है, या सी हो तो सी को इनहिबिट करके रखेगा। तो सबसे पहले काम है कि इसको एक्टिव करिए, तो इसमें हम पहले फॉस्फोराइलेशन कराते हैं तो ये हो जाता है एक्टिव। जैसे ही एक्टिव होगा तो क्या कर देगा, फॉस्फेट को रिमूव कर देगा और आपका कॉम्प्लेक्स हो चुका है एक्टिव। तो आपका कॉम्प्लेक्स अब एक्टिव हो गया। लेकिन ये कहानी यही खत्म नहीं होगी, क्योंकि अभी आपके कुछ ही साइक्लिन और सीडीके के कॉम्प्लेक्स हुए हैं एक्टिव। जरूरत क्या है कि आप और साइक्लिन और सीडीके को एक्टिव करिए। तो ये जो एक्टिव कॉम्प्लेक्स है ना, ये दो चीजें करने वाला है। कौन कौन सी दो चीजें करने वाला है? पहले तो यही वाला कॉम्प्लेक्स अब फर्दर एक्टिवेट करेगा। दो चीजें यहां से होंगी, ये फर्दर एक्टिवेट करेगा C D C twenty five C के लिए। यहां पर इनिशिएशन बी से हुआ लेकिन सी भी तो यहां प्रेजेंट था, तो C D C twenty five C के लिए एक्टिवेट करेगा। एट द सेम टाइम जो वी वन होता है, वी वन होता है दैट इज वी वन, इसको डिग्रेड कराने का काम करता है। तो दो चीजें अभी आगे चल के करेगा। तो इसने दो चीजें इसीलिए करी हैं जिससे ज्यादा से ज्यादा, जितना ज्यादा ये डिग्रेड होगा, डिग्रेड होगा तो क्या होगा कि फॉस्फेट ऐड नहीं हो पाएगा, फॉस्फेट ऐड नहीं हो पाएगा तो कॉम्प्लेक्स आपका ज्यादा से ज्यादा एक्टिवेट होगा। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि एक ही कॉम्प्लेक्स साइक्लिन और सीडीके का बनाया उससे हमारा काम हो जाए, हमें ढेर सारे कॉम्प्लेक्स चाहिए रहेंगे, इसीलिए ये पाथवे होता है। ठीक, तो अब जरा डायग्राम के पास आ जाइए और इसमें समझने की कोशिश कीजिएगा। तो यहां पर क्या है, अगर आप इस पूरे कॉम्प्लेक्स की बात करें, यहां से शुरू हुआ है, ये आपके सेंट्रियोल दिखाए गए हैं, तो सेंट्रियोल है मतलब कि ये सेंट्रोसोम की कहानी बता रहे हैं, क्योंकि एस फेज का काम क्या था, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन करना। हम जी टू से एम में जा रहे हैं तो आपके सेंट्रियोल भी कहीं ना कहीं बने हुए पड़े होंगे, इसीलिए यहाँ डायग्राम में ये चीज दिखाई गई है। ठीक है, अब अगर आप इस पूरे कॉम्प्लेक्स की बात करें तो इनिशियली ये कैसा है, इनएक्टिव है। इनएक्टिव क्यों है, क्योंकि यहाँ पे वी वन है। अब वी वन है तो इनको कर देगा इनएक्टिव। एक्टिव करने के लिए चाहिए है सीडीसी, तो सबसे पहले ये सीडीसी बी आएगा जो रिमूव करेगा और इस पूरे कॉम्प्लेक्स को कर देगा एक्टिव। अब जब आपका कॉम्प्लेक्स एक्टिव हुआ है तो ये फर्दर एक्टिवेट कर रहा है C D C twenty five C के लिए। तो C D C twenty five जो सी होता है आगे चल के एक तो आपका वी वन को डिग्रेड करेगा और साथ ही साथ फर्दर एक्टिवेट कर देगा साइक्लिन सीडी के कॉम्प्लेक्स के लिए। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ आपके पोलो लाइक काइनेज होते हैं, अरोरा लाइक काइनेज होता है, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि ये फॉस्फोराइलेट भी होते हैं, चाहे C D C twenty five B की बात करें या फिर सी की बात करें, तो इनका फॉस्फोराइलेशन कैसे हुआ है, इन्हीं पोलो लाइक काइनेज और अरोरा काइनेज के थ्रू। तो फॉस्फोराइलेशन हो गया। देन अगेन यहां पर अगर आप देखेंगे तो क्या किया गया है कि ये जो C D C twenty five आया है इस कॉम्प्लेक्स को एक्टिवेट कर रहा है, एट द सेम टाइम यहां पर डिग्रेड कर रहा है। तो पॉजिटिव फीडबैक का जो लूप आपको दिख रहा है, यहां पर एक लूप है, दूसरा लूप ये है, तो जो लूप है वो यही बता रहा है कि जैसे ही आपका एक कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट होगा वो फर्दर एक्टिवेट करेगा C D C twenty five को, जिससे ज्यादा से ज्यादा अगेन आपका साइक्लिन सीडी के कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट हो जाए, at the same time degrade करेगा वी वन को, तो फिर से पॉजिटिव फीड लूप, फीडबैक लूप बनेगा जो वी के डिग्रेडेशन के लिए होगा।
डायग्राम यार इससे ज्यादा जूम नहीं होगा क्योंकि ये एक इमेज है और पावर पॉइंट में ये चल रहा है, पीडीएफ में नहीं चल रहा है, तो बिल्कुल कॉम्प्लेक्स नहीं, इसीलिए मैंने इसको एक एक करके ड्रॉ करके बता दिया है और ये ही ड्रॉ यहां पर हुआ है। और अल्टीमेटली जब आपका कॉम्प्लेक्स बनेगा, जब आपका पूरा का पूरा ये कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो जाता है, ये देखिए यहां पर आपका एक्टिव कॉम्प्लेक्स है। एक्टिव कॉम्प्लेक्स किसका? Cyclin B plus C D K one का ये जो एक्टिव कॉम्प्लेक्स है ये जाएगा, तो इसका काम क्या है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को डिग्रेड करना और साथ ही साथ क्रोमोसोम को कंडेंस करना, तो दोनों चीजें हो जाएंगी। ठीक, ये डायग्राम क्या है ना कि एक साथ था इसीलिए यहाँ डाल दिया है। अगर बाई चांस ऐसा हो कि आपके पास पीडीएफ में पहुंचे और आपको ना समझ में आए तो आप बता दीजिएगा, कल की क्लास में मैं एक सिंपलेस्ट डायग्राम हाथ से ड्रॉ करके पूरा यहाँ पर ले आऊंगी तो आप उससे समझ जाएंगे। लेकिन कहानी बस इतनी ही है, इसमें ज्यादा और कुछ नहीं है। बाकी यहाँ पर ना थोड़ा डायग्राम हर एक का बनाया गया है, जैसे सी डी सी अगर आप देखें, सी यहाँ पर है, बी यहाँ पे इनिशिएशन बी से हुआ, फिर सी एक्टिवेट हुआ, फिर सी जैसा बी का काम है बिल्कुल सेम आपके सी का भी काम है, बस यहाँ पर वी वन को भी डिग्रेड कर दिया जाएगा। ठीक, और ये सारा वी वन की कहानी जो हमने फॉस्फेट को रिमूव किया है C D C twenty five के लिए, उसको मैंने आपको प्रीवियस क्लास में भी बहुत अच्छे से बताया है, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ कोई कंफ्यूजन रह जाएगा, ये सारा अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये सारे आपके ऐसे प्रोटीन होते हैं क्योंकि आपने C D C twenty five को एक बार एक्टिव करा, काम हो गया, फिर उसको दोबारा भी तो इनएक्टिव करना है। ऐसा करेंगे क्या कि हमेशा आप अगर C D C twenty five को एक्टिव करते रहे तो ये फॉस्फेटेज है, जहां जहां इसको पी दिखेगा, जहां जहां इसको फॉस्फेट दिखेगा, ये उनको रिमूव करने में लग जाएगा। तो जरूरी है कि जैसे ही इसका काम खत्म हो यहाँ से इसको तुरंत इनएक्टिव कर लिया जाए। तो इनएक्टिव करने के लिए क्या चाहिए रहेगा, फोर्टीन थ्री थ्री वही आपको प्रोटीन चाहिए रहेगा। तो डिग्रेडेशन किसी प्रोटीन का नहीं होता एक्सेप्ट साइक्लिन, सारे प्रोटीन की रिसाइकलिंग होती है। तो सेल में मैक्सिमम कंसेप्ट रिसाइकलिंग का जाता है, हर एक चीज को आपको डिग्रेड नहीं करना होता है। तो यहाँ पर भी इसका दोबारा रीयूज किया जाएगा, ऐसा नहीं है कि ये कुछ होगा इसका या इसको कहीं छोड़ दिया जाएगा।
नाम क्या है? पोलो लाइक काइनेज। तो काइनेज है तो क्या करेंगे? फॉस्फोराइलेशन करेंगे। तो फॉस्फोराइलेशन हमने ये जो C D C twenty five पे करा है, ये जो C D C twenty five पहले इनएक्टिव था, आपने इसको एक्टिव करा है, तो ये फॉस्फोराइलेशन किसके थ्रू हुआ है? पोलो काइनेज के थ्रू। ये सब लिखा है नेक्स्ट स्लाइड में, इस पूरे डायग्राम का सारा कुछ लिखा है। तो इतना अब आपके पास देखिए कॉमन सेंस भी होना चाहिए कि हम काइनेज की बात करेंगे मतलब ये फॉस्फोराइलेशन करा रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन कृपया कर ना करें कि जो अरोरा काइनेज है, जो आपका पी एल के फोर है, वो क्या है। एटलीस्ट ये ना कहें, क्वेश्चन ये भले रहे कि फॉस्फोराइलेशन कहाँ करेगा तो मैं बता दूंगी, लेकिन अगर आप ये कहोगे कि ये काइनेज क्या है तो फिर गड़बड़ है, क्योंकि काइनेज को दस बार बताया गया है। कल की क्लास में भी जो समरी थी उसमें भी काइनेज फॉस्फेटेज को अलग करके बताया कि काइनेज का काम फॉस्फोराइलेशन में होता है। तो जरा चीजों को जो है समझिए और कनेक्टिविटी के साथ इनको कनेक्ट करके रखिए। तो जो बात आपको बताई गई है वो यहाँ पर पूरी लैंग्वेज फॉर्म में लिखी गई है कि सबसे पहले आपके सीडी के ये भी काइनेज हैं, काइनेज हैं तो फॉस्फोराइलेशन कराएंगे। पीएल के पोलो लाइक काइनेज वन हो सकता है, फोर हो सकता है, तो ये भी आपका कैसा होगा, काइनेज है। अरोरा काइनेज है, ये भी आपके फॉस्फोराइलेशन कराएंगे। और साथ ही साथ एक डोमेन था पीबीडी डोमेन, तो ये कलेक्टिवली माइटोटिक सीडी के एक्टिवेशन का काम करते हैं, तभी जाके जी टू से एम फेज में साइकिल जाएगी, क्योंकि जब आप कॉम्प्लेक्स मतलब साइक्लिन बी और सी डी के वन को एक्टिवेट करेंगे तभी जाके सेल साइकिल जी टू से एम की तरफ शिफ्ट होगी। माइटोटिक साइक्लिन जो है ये बाइंड करता है, माइटोटिक साइक्लिन मतलब साइक्लिन बी बाइंड करेगा सी डी के वन से, लेकिन ये इनएक्टिव है। इनएक्टिव क्यों है? क्योंकि वी वन ने फॉस्फोराइलेशन कराया। तो पहला स्टेप क्या होता है कि स्टार्टिंग में कॉम्प्लेक्स बनता है लेकिन वो इनएक्टिव फॉर्म में है। क्यों? क्योंकि वहां पे था वी वन, और ये जो वी वन था वो क्या कर रहा था, फॉस्फोराइलेशन करा रहा था इस कॉम्प्लेक्स पे, तो ये इनएक्टिव था। तो पहला काम क्या है कि इसको रिमूव करा जाए, पूरे फॉस्फेट को जो 14 और 15 थ्रियोनिन टायरोसिन पे फॉस्फेट है उनको करा जाए रिमूव। तो रिमूव किससे होगा? C D C twenty five, C D C twenty five B आएगा, लेकिन स्टार्टिंग में ये भी आपका इनएक्टिव होता है और इनहिबिटेड होता है किसके थ्रू, आपका एक और प्रोटीन होता है फोर्टीन थ्री थ्री। तो काम क्या है कि आप एक्टिव करेंगे तो इनिशियली ये आपका इनहिबिटेड था, इनएक्टिव था, देन आपने एक्टिव करा। एक्टिव किससे करा? फॉस्फोराइलेशन से। तो आपने कराया था C D C twenty five B पे फॉस्फोराइलेशन और ये एक्टिव हो गया। ये फॉस्फोराइलेशन किसके थ्रू हो गया होगा आपका, पोलो लाइक काइनेज फोर या तो वन।
इनके थ्रू इनका पूरे तरीके से फॉस्फोराइलेशन अब ये एक्टिव हो गए। अब जैसे ही एक्टिव हो जाएंगे तो C D C twenty five B का काम क्या है कि साइक्लिन बी और सी डी के कॉम्प्लेक्स से ये सबसे पहले रिमूव कर देगा इनहिबिटरी फॉस्फेट को और कॉम्प्लेक्स हो जाएगा एक्टिव। अब जब कॉम्प्लेक्स एक्टिव हुआ है तो ये कॉम्प्लेक्स आगे चल के क्या काम करेगा कि फॉस्फोराइलेट कराएगा C D C twenty five C के लिए। अब C D C twenty five C जब फॉस्फोराइलेट होता है तो एक और स्टेप आता है जिसमें पिन और पोलो लाइक काइनेज को फर्दर एक्टिवेट किया जाता है। मतलब जितने एक्टिवेट थे ठीक है, लेकिन और ज्यादा इनका एक्टिवेशन होगा, ठीक है। तो ये एक एक्स्ट्रा लाइन है, डायग्राम में आपको दिख जाएगी। अब C D C twenty five again phosphatase है तो ये क्या करेगा, डीफॉस्फोराइलेट करेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में ही सारे आपके कॉम्प्लेक्स एक्टिव हो गए, कुछ अभी भी आपके कॉम्प्लेक्स थे जो कैसे थे, इनएक्टिव थे। तो किसको एक्टिव किया गया, C D C twenty five C के लिए, और कहा गया भाई आप भी काम पे लगिए। तो जब इसने भी काम शुरू किया तो इसने फर्दर एक्टिवेट करा इसी कॉम्प्लेक्स को साइक्लिन बी और सी डी के वन के लिए। तो अब होगा क्या कि ज्यादा से ज्यादा जब इनका एक्टिवेशन होगा तो एक्टिवेशन जैसे ही होगा तो पहला काम क्या है कि एक तो एक्टिवेट कर दे और दूसरा काम आपका साइक्लिन सीडीके को जो बाइंड कर रहा था, फॉस्फोराइलेट कर रहा था वी वन, उसको भी डिग्रेड करिए, क्योंकि जब वी वन का डिग्रेडेशन होगा तभी जाके तो काम बनेगा। अब एक तरफ आप फॉस्फोराइलेशन कराए जा रहे हैं, करा, एक तरफ आप डीफॉस्फोराइलेशन कराए जा रहे हैं, कराए जा रहे हैं, और वी वन भी ऐड कर रहा है, तो क्या होगा, वो तो मेहनत वैसी ही हो गई कि एक तरफ से आप साफ कर रहे हैं, फिर गंदा पानी आता जा रहा है, फिर आप साफ कर रहे हैं। तो जो गंदगी फैला रहा है, जो फॉस्फोराइलेशन करा रहा है, इनहिबिटरी फॉस्फोराइलेशन वी वन, इसको भी रिमूव करिए, तो इसका भी डिग्रेडेशन करा दिया जाएगा। और जैसे ही वी वन आपका इनहिबिट होगा तो कॉम्प्लेक्स एक्टिवेशन बहुत ज्यादा इन्हांस हो जाएगा। अब ज्यादा से ज्यादा आपके कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट हो चुके हैं तो ढेर सारे कॉम्प्लेक्स साइक्लिन के, सीडी के वन के एक्टिव हो गए हैं। तो जब एक्टिव हो गए हैं तो ये न्यूक्लियस में चले जाएंगे। जब ये न्यूक्लियस में जाएंगे तो काम क्या करेंगे, वही काम करना शुरू कर देंगे जो एम फेज में जरूरी है कि न्यूक्लियर एनवेलप ब्रेकडाउन करा दें, माइटोटिक स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन करा दें, साथ ही साथ क्रोमोसोम कंडेंसेशन करा दें। तो ये बात यहां पर लिखी गई है। अब देखिए एक क्वेश्चन आया है कि जो फोर्टीन थ्री थ्री है इज मोनो यूबीक्यूटिनेटेड प्रोटीन है क्या? तो अब आप मुझे ये बताइए, बाई चांस अगर ये यूबीक्यूटिनेटेड होता, बाई चांस अगर ये होता कि यूबीक्यूटिन है तो ये करता क्या, जहां पर भी बाइंड करता वहां पे टैग डाल देता यूबीक्यूटिन के, और टैग डाल देता तो प्रोटीन का डिग्रेडेशन हो जाता, इनएक्टिवेशन नहीं होता। जैसे हमने पी ट्वेंटी सेवन में देखा था कि पूरा का पूरा प्रोटीन ही डिग्रेड हुआ, लेकिन क्या आपने देखा कि C D C twenty five का डिग्रेडेशन हुआ है, उसका एक्टिवेशन एंड इनएक्टिवेशन हुआ है। तो ये कहाँ से एकदम मतलब अलग से चीजें लेके आते हो, या तो सारी चीजों को भाई आप लोग मिक्स कर रहे हो। नहीं, आप खुद अपना कॉमन सेंस लगाइए ना, ज्यादा यहाँ कंसेप्ट की जरूरत है ना डीप नॉलेज की जरूरत है। यूबीक्यूटिन का टैग अगर आप ऐड करेंगे तो डिग्रेडेशन होगा। अगर आपका प्रोटीन बाई चांस ऐसा होता यूबीक्यूटिनेटेड तो वो टैग ऐड कर दे रहा था, टैग ऐड करता तो डिग्रेडेशन हो, तो वहां मैं डिग्रेडेशन लिखती हूँ, वो तो इनएक्टिवेशन एक्टिवेशन का कंसेप्ट है। तो वो आपका एक ऐसा प्रोटीन है जो C D C twenty five को इनहिबिट करेगा, इनएक्टिव करेगा, डिग्रेड नहीं करेगा। ठीक, तो जरा ध्यान से देखिएगा। और डिग्रेडेशन के लिए यूबीक्यूटिन लाइगेज है, जिसके दो ही एग्जाम्पल हैं। एक आपका मैंने पढ़ाया था एस सी एफ, कल आपने समरी में भी देखा था, और दूसरा हमने बताया था एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स। दो चीजें मैंने आपको कल बताई थी। ठीक, तो देखिए इन सब चीजों में जरूरी नहीं है कि जब मैं मोहर लगाऊं आप मुझसे पूछोगे, जब मैं यस कहूं तब ही आपको ये चीज समझ में आए। ये एकदम बेसिक चीजें होती हैं जब आप इतना सब कुछ पढ़ लेते हैं, क्योंकि आज cell cycle regulation last class है, तो जब आपने कल की क्लास में ही सारा बेसिक्स पढ़ लिया है तो ये ऑटोमेटिक क्लिक हो जाना चाहिए आपके माइंड में, है ना। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। तो कहानी समझ में आई कि कैसे आपका जी टू एम ट्रांजिशन जब होने लगता है उसके पहले क्या तैयारी करी जाती है, तो कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट किया जाता है। कॉम्प्लेक्स कैसे एक्टिवेट किया जाता है वो आपको बता दिया गया है। अब बात आती है कि ये कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट हो गया तो ये आगे चल के क्या करेगा, तो ये आगे चल के वो ही करने वाला है जो कि मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ पर अरोरा काइनेज और पोलो काइनेज का भाई काफी रोल है। काफी रोल इसीलिए है क्योंकि फॉस्फोराइलेशन इनके थ्रू भी होता है। बाकी और सेट में जब हम एस से जीवन से एस ट्रांजिशन पढ़ रहे थे, एस रेगुलेशन, तो वहां हमने पोलो और अरोरा काइनेज नहीं पढ़ा हुआ था, क्योंकि वहां पर केवल और केवल फॉस्फोराइलेशन साइक्लिन सीडी के कॉम्प्लेक्स जैसे जीवन में जो प्रेजेंट था सीडी के फोर सिक्स एंड साइक्लिन डी उसके थ्रू हो जाता था। यहाँ पर आपको एक अच्छी और फैसिलिटी दी गई है पोलो काइनेज की और साथ ही साथ अरोरा काइनेज की। ठीक, तो ये माइंड में रखिए, ये आपके माइटोटिक काइनेज हैं।
ये जी टू एम ट्रांजिशन और एम फेज में ही आपको देखने को मिलते हैं। अब जब कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट हो चुका है तो क्या होगा, क्रोमेटिन कंडेंसेशन होगा। पहला काम यही था कि क्रोमोसोम को पूरा कंडेंस कर दीजिए। दूसरा काम क्या था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को ब्रेक डाउन करिए, तभी जाके आपका आगे का काम बनेगा डिवीजन का। ऑर्गेनल को फ्रेगमेंट कर दीजिए और स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन शुरू कर दीजिए, क्योंकि मेटाफेज में इसी की जरूरत पड़ने वाली है। तो ये सारे काम किए जाएंगे। लेकिन ये सारे काम होते कैसे हैं, अब हर एक काम को हमें उठाना है और पढ़ना है। तो यहाँ पर जो क्रोमेटिन कंडेंसेशन है ये मैं नहीं पढ़ाऊंगी, क्योंकि ये आपका पूरा हिस्टोन मॉडल होता है जिसे आप यूनिट थ्री में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यूनिट थ्री में जो आप पूरा कंडेंसेशन पढ़ लेते हैं, क्रोमोसोम कंडेंसेशन जो हिस्टोन मॉडल पढ़ते हैं वो इसी का पार्ट है, ठीक है। तो ये सब कहाँ किया जाएगा, प्रोफेज में, जो आपका एम फेज का फर्स्ट फेज है दैट इज प्रोफेज, वहां पर ये होगा। फिर आपका न्यूक्लियर एनवेलप ब्रेकडाउन कैसे होगा ये मैं आपको बताऊंगी। Fragmentation of Golgi and ER apparatus इसी से मिलता जुलता होता है, यहाँ भी फॉस्फोराइलेशन के थ्रू किया जाएगा। और स्पिंडल फॉर्मेशन भी मैं आपको पढ़ाऊंगी, ठीक। तो ये यूनिट थ्री का है ना, क्रोमेटिन कंडेंसेशन आप पढ़ते भी हैं, पहले भी आपने कभी पढ़ा होगा, तो इसीलिए इसको यहाँ डील नहीं किया जाएगा क्योंकि ये यूनिट थ्री का ही बेसिक है जो वहां पे पढ़ाया जाएगा। तो फंक्शन जैसा कि बताया है वो यहाँ पर लिखे गए हैं कि जो आपका पहला कॉम्प्लेक्स है दैट इज सी डी के वन है, साइक्लिन बी, ये भी तो आपके काइंड ऑफ काइनेजेस हैं, चूंकि ये एम फेज के इसीलिए आप इनको कहो, क्या कहोगे, माइटोटिक प्रमोटिंग फैक्टर या फिर मैच्योरेशन प्रमोटिंग फैक्टर्स। तो ये होते हैं आपके एमपीएफ। इनका काम है कि क्रोमेटिन कंडेंस कराना, न्यूक्लियर एनवेलप को ब्रेक डाउन कराना, गोल्जी को ईआर को फ्रेगमेंटेड कराना और स्पिंडल फॉर्मेशन कराना। इसके अलावा भी एक काइनेज था दैट इज पोलो काइनेज। तो पोलो काइनेज किस चीज के लिए क्रिटिकल होता है? पोलो काइनेज स्पिंडल फॉर्मेशन के लिए क्रिटिकल होता है, साथ ही साथ क्रोमोसोम सेग्रीगेशन में ही ये काफी क्रिटिकल होता है। और तीसरा काइनेज कहलाता है आपका अरोरा काइनेज, ये भी माइटोटिक स्पिंडल फॉर्मेशन के लिए और इंश्योर करता है क्या क्रोमोसोम प्रॉपरली अटैच्ड हुए हैं माइटोटिक स्पिंडल फाइबर से या नहीं। और लास्ट में सेग्रीगेशन में, मतलब ये दोनों कलेक्टिवली काम करते हैं स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन में और क्रोमोसोम सेग्रीगेशन। ठीक, तो मेजर आपका यही काइनेज है। इसके अलावा आपके पोलो और अरोरा काइनेज भी स्पिंडल फॉर्मेशन और क्रोमोसोम सेग्रीगेशन में काम करते हैं।
अब इसके बाद नेक्स्ट जो कहानी शुरू होती है, इसमें हम देखेंगे कि कैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या एनवेलप डेवलप, अ, ब्रेकडाउन हो रही है, क्योंकि ये पहला काम था। जैसे ही आपने पूरा कॉम्प्लेक्स बना लिया, सीडीके बना लिए, साइक्लिन बना लिया, साइक्लिन बी, सीडीके वन, तो वो कॉम्प्लेक्स कुछ काम करेगा। काम में क्या था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को डिग्रेड करने वाला है। तो ये डायग्राम आपने ऑर्गेनल्स में पढ़ा है, जब हम न्यूक्लियर ट्रांसपोर्टेशन पढ़ रहे थे तब भी आपने पढ़ा है। ये न्यूक्लियर है, इसके पास दो मेम्ब्रेन होगी, एक तो आउटर मेम्ब्रेन होगी और दूसरी कहलाती है इनर मेम्ब्रेन। तो आउटर मेम्ब्रेन जो साइटोसोलिक साइड में होगी और इनर मेम्ब्रेन, इसी इनर मेम्ब्रेन से डायरेक्टली आपके lamin protein that is called nuclear lamin, ये आपके अटैच्ड होते हैं। और ये आपका क्रोमेटिन है जो कि अभी कैसा है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर में है, तो कुछ इस तरीके से होगा। और न्यूक्लियर पोर बीचों बीच आपके प्रेजेंट होंगे, यहां से आपका ट्रांसपोर्टेशन होगा लार्ज मॉलिक्यूल्स का। और लार्ज मॉलिक्यूल भी कितने, जो 40 डाल्टन से ज्यादा के मॉलिक्यूल्स हों। अगर आप इस डायग्राम को थोड़ा और इनलार्ज्ड करके देखोगे तो आपको और चीजें क्लियर कट समझ में आएंगी कि सबसे पहले एक है आपकी आउटर मेम्ब्रेन, दूसरी कहलाती है इनर मेम्ब्रेन, और इसी इनर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है आपका लेमिन, और साथ ही साथ फिर आपके क्रोमेटिन प्रेजेंट होते हैं। ये होता है आपका pore complex, that is nuclear pore complex. फिर आपके राइबोसोम होंगे, कुछ इस तरीके से अटैच्ड होंगे, और इसी न्यूक्लियर पे आउटर साइड ईआर भी होगी, that is endoplasmic reticulum, cytoplasm की साइड। तो आपको डिग्रेडेशन किसका कराना है, न्यूक्लियर लेमिन का। जैसे ही ये लेमिन डिग्रेड करना शुरू कर देगा तो ये मेम्ब्रेन ऑटोमेटिक डिसअपियर हो जाएगी, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो न्यूक्लियर लेमिन होते हैं उसके पास कुछ प्रोटीन होते हैं। अगर आपको याद आ रहा हो, हमने एक लिंक कॉम्प्लेक्स के बारे में पढ़ा था, ये कुछ आपके प्रोटीन होते हैं और ये प्रोटीन क्या करते हैं, एक लिंक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करते हैं। और ये जो कॉम्प्लेक्स बनता है, ये कॉम्प्लेक्स करता क्या है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। और इसी से आपका पूरा ये मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर जो था वो कैसा था, स्टेबल था, क्योंकि लेमिन से साइटोस्केलेटल साइटोसॉल में जो प्रेजेंट थे पूरा का पूरा आपका कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो रहा था और एक तरीके का एसोसिएशन हो रहा था साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होने वाले साइटोस्केलेटल और लेमिन के साथ। और जैसे ही ये आपके लेमिन और साइटोसॉल में स्केलेटल आपस में अटैच्ड हो रहे थे तो पूरा आपका एक स्टेबल कॉम्प्लेक्स बन जा रहा था और पूरा का पूरा स्टेबिलिटी मिल जा रही थी न्यूक्लियस के लिए। तो अगर आप इस लेमिन को डिग्रेड कर दो, अगर आप इस पूरे लेमिन को डिग्रेड कर दो तो क्या होगा, लेमिन के डिग्रेडेशन के तुरंत बाद ही आपका वो पूरा कॉम्प्लेक्स टूट जाएगा स्टेबिलिटी जो है वो कैसी हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। बिल्कुल यहाँ पर दो प्रोटीन होते हैं, एक तो कुश होता है, दूसरा सन होता है, और ये दोनों ही मिलके आपके लिंक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करते हैं और इसके बाद आपका पूरा एक ज्वाइंट बनता है between the cytoskeletal of the cytoplasm and the lamin inside the nucleus. अब ये फॉस्फोराइलेशन होता कहाँ है, तो जरा इस डायग्राम पे आइए। यहां पर दिखाए गए हैं आपके लेमिन, तो ये क्या है, लेमिन है, और लेमिन मतलब कि इंटरमीडिएट फिलामेंट है, तो ये आपका लेमिन प्रोटीन है जो फिलामेंट फॉर्म में प्रेजेंट होता है। तो जहां जहां भी आपको OH दिख रहा होगा वहां पर आप फॉस्फेट ऐड कर देंगे, तो फॉस्फोराइलेशन करा रहे हैं आप। लेमिन प्रोटीन का क्या करा रहे हैं, फॉस्फोराइलेशन करा रहे हैं। तो यहां पर होने वाला है फॉस्फोराइलेशन। तो फॉस्फोराइलेशन एक तो यहां पर हुआ है और फिर यहां पर भी, तो जहां जहां OH होगा तो H हटा के फॉस्फेट को ऐड कर दिया जाएगा। और किसके थ्रू ऐड किया जाएगा, ऐड किया जाएगा आपके CDK के थ्रू। ऐड किसके थ्रू किया जाएगा, CDK के थ्रू, और कुछ आपके पीके से होते हैं, that is protein like kinase होंगे, इन सब के through in the presence of ATP पूरा का पूरा फॉस्फेट का यूज किया जाएगा और फॉस्फोराइलेशन करा दिया जाएगा। जैसे ही फॉस्फोराइलेशन होगा तो इनकी स्टेबिलिटी हट जाती है और ये कुछ इस तरीके से जो आपस में जुड़े हुए हैं हो जाते हैं फ्रेगमेंटेड। तो आगे चल के अगर आप इस डायग्राम को देखोगे तो थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा। स्टार्टिंग में इंटरफेज स्टेज में पूरा का पूरा जो आपका लेमिन है वो इंटैक्ट होता है, तो लेमिन कैसा है, इंटैक्ट फॉर्म में है। लेकिन जैसे ही आपका एम फेज शुरू होता है तो लेमिन को क्या करना है, डिसअसेंबल करना है। तो लेमिन आपके दो फॉर्म, तीन आइसोफॉर्म में होते हैं, lamin A, lamin B and lamin C. तो जो आपका लेमिन ए है एंड सी है ये साइटोसॉल में डिस्पर्स्ड हो जाते हैं, और बाकी जो लेमिन बी है वो वेसिकल्स के फॉर्म में ईआर या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की मेम्ब्रेन पे अटैच्ड होता है। तो ये जो आपको वेसिकल्स के फॉर्म में दिख रहा है जो ईआर मेम्ब्रेन पे अटैच्ड है, इस वेसिकल के अंदर क्या होगा, दैट इज लेमिन बी। और पूरा जो डिस्पर्स्ड हो गया है यहाँ पे दिख भी नहीं रहा है, बहुत लाइट कलर है, ये पूरा जो डिस्पर्स्ड हो गया है लेमिन सी और लेमिन ए। तो एमसीक्यू में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि ड्यूरिंग फॉस्फोराइलेशन या आफ्टर फॉस्फोराइलेशन जब न्यूक्लियर एनवेलप ब्रेकडाउन होता है तो lamin A, B and C का क्या नेचर होगा। तो ए और बी फुल्ली डिस्पर्स्ड हो जाएंगे और वहीं पर बी की बात करें तो ये वेसिकल्स के फॉर्म में आता है। एक डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि भाई वेसिकल्स के फॉर्म में कौन सा लेमिन रहता है, तो लेमिन बी रहता है। ठीक, तो कुछ इस तरीके से न्यूक्लियर एनवेलप का ब्रेकडाउन करते हैं। तो ब्रेकडाउन फॉस्फोराइलेशन के थ्रू होना है, दैट्स इट। और फॉस्फोराइलेशन मतलब फॉस्फेट को आप ऐड कर देने वाले हैं, ऐड जैसे ही होगा तो ये पूरा आपका डिस्पर्स्ड हो जाता है, जिसमें दो डिस्पर्स्ड हो जाएंगे, एक वेसिकल्स के फॉर्म में बंद हो जाता है। तो न्यूक्लियर एनवेलप का जो आपको बताया गया है वही लैंग्वेज फॉर्म में है कि यहाँ पे इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है जो एसोसिएटेड होती है किससे, न्यूक्लियर लेमिना से। अब आपको लेमिन को कर देना है डिग्रेड, तो डिग्रेड कर देना है तो आपके पास तीन यहाँ पर लेमिन होंगे जिनमें से ए और बी डिस्पर्स्ड होगा, सी वेसिकल के फॉर्म में होगा। तो सबसे पहले आपको फॉस्फोराइलेशन कराना है, तो फॉस्फोराइलेशन किसके थ्रू होगा, सीडीके के थ्रू। और अच्छा कौन सा सीडीके यहाँ पर होगा, जरा फटाफट बताइए कौन सा सीडीके यहाँ पर होगा। ठीक है, सीडीके वन और साइक्लिन बी। तो सीडीके से फॉस्फोराइलेशन होना है तो लिख दीजिए सीडीके वन यहां पर प्रेजेंट होगा। फॉस्फोराइलेट करेंगे सेरीन पर, ऐसा कहीं भी फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा, सेरीन अमाइनो एसिड पे फॉस्फोराइलेशन होगा और न्यूक्लियर लेमिना जो है वो आपकी डिसअसेंबल होना शुरू हो जाती है। तो डीपॉलीमराइजेशन होगा और ये डिसइंटीग्रेशन शुरू हो जाएगा लेमिना में, जिससे न्यूक्लियर एनवेलप पूरा डिसअसेंबल हो जाएगा। साथ ही साथ कुछ प्रोटीन भी न्यूक्लियोपोरिन प्रेजेंट होते हैं। पोर में हमने देखा था जब मैं आपको पोर कॉम्प्लेक्स पढ़ा रही थी, वहां पर भी कुछ प्रोटीन थे, इनको भी फॉस्फोराइलेट कर देता है सीडीके। तो फाइनली आपका न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स भी क्या हो जाएगा, डिसोसिएट हो जाएगा, डिसअसेंबल हो जाएगा। तो ऐसे करके पूरा का पूरा जो मेम्ब्रेन है और कॉम्प्लेक्स वो कैसा हो जाता है, डिसोसिएट हो जाता है। तो पूरी कहानी कहाँ पे आके रुकी है, फॉस्फोराइलेशन पे। तो चाहे न्यूक्लियोप्रोटीन हो उसको भी सीडीके फॉस्फोराइलेट करा देंगे, चाहे आपके लेमिन प्रोटीन हो दैट इज न्यूक्लियर लेमिना, उसको भी आपका सीडीके प्रोटीन फॉस्फोराइलेट करा देते हैं। तो कुछ इस तरीके से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का क्या हो जाता है, डिसोसिएशन। अब अगली कहानी बनती है स्पिंडल फॉर्मेशन की, क्योंकि ये भी तो यहीं से हमें शुरू कर देना था। स्पिंडल फॉर्मेशन लिखा हुआ है, दैट इज असेंबली की बात होनी चाहिए यहाँ पे, क्योंकि अगर आप सिंथेसिस की बात करें तो ट्यूब्यूलिन सिंथेसिस आपकी जी टू फेज में ही होने लगा था, अगर आपको याद हो। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन आपकी एस फेज में होने लगा था, तो सेंट्रियोल डुप्लीकेशन एस फेज में जी टू फेज तक सब कंप्लीट हुआ था। ये असेंबली की बात हो रही, दैट इज स्पिंडल फॉर्मेशन, ये ट्यूब्यूलिन फॉर्मेशन नहीं लिखा है, तो थोड़ा सा ना टर्म को ध्यान से देखा करिए या देखिएगा। स्पिंडल फॉर्मेशन, तो स्पिंडल फॉर्मेशन आपको एम फेज में करना है, लेकिन क्वेश्चन आता है इसीलिए मैंने मेंशन भी कर दिया है कि सेंट्रोसोम या सेंट्रियोल डुप्लीकेशन आपकी एस फेज में होगा और सेपरेशन जो है दैट इज माइटोसिस में होता है।
तो centriole duplication initiate in S phase, tubulin synthesis, एक बात और यहां पर ऐड कर लीजिए, देन ट्यूब्यूलिन सिंथेसिस कहां हो रहा था? जी टू फेज में। असेंबली का फॉर्मेशन कहां होगा? ये होगा आपका एम फेज में। इसीलिए लिखा है कि जब असेंबली बनेगी तभी जाके इनका सेपरेशन होगा। सेपरेशन मतलब कि क्या, जो सेंट्रियोल है अभी एक जगह थे, सेपरेट होके अपोजिट पोल पे जा रहे थे, एक ऊपर था एक नीचे था, तो ये सेपरेशन आपकी एम फेज में होता है। तो ये बात समझ गए, तीनों टर्म कंफ्यूज तो नहीं होंगे कि कब ट्यूब्यूलिन बनना है, कब सेंट्रियोल बनना है और कब स्पिंडल का फॉर्मेशन होना है। और नहीं भी अगर समझ में आया है तो अभी नेक्स्ट एक बड़ा अच्छा डायग्राम यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, उसमें समझ में आएगा। तो ये जरा देखिए, जब आप बात करते हैं कि आपको पूरा सेंट्रियोल डुप्लीकेशन करना है, तो सेंट्रियोल जब डुप्लीकेशन की बात आएगी तो मतलब कहाँ पे, एस फेज में होगा। तो एस फेज में सी डी के टू और साइक्लिन ई होगा, तो वो ही लिखा था in the presence of C D K two और साइक्लिन ई सेंट्रियोल डुप्लीकेशन होगा। फिर नेक्स्ट असेंबली की जब आप बात करें तो ये देखिए सेंट्रियोल पूरा अच्छे से डुप्लीकेट हो गया है। ये यहाँ पर सेंट्रियोल था और ये इसका डुप्लीकेशन हुआ है। आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं दैट इज सेंट्रियोल डुप्लीकेशन। तो जब ये डुप्लीकेशन हुआ तो कुछ इस तरीके से ये डुप्लीकेट हो चुके हैं। अब यहाँ पर इनको मिलने वाला है साइक्लिन ए और साइक्लिन बी। तो जब साइक्लिन ए और साइक्लिन बी मिलता है तो ये क्या कर जाते हैं, थोड़ा सेपरेट होना शुरू कर देते हैं। अभी यहाँ पे थे, अब ये दोनों पोल पे जाएंगे तभी जाके आपका सेपरेशन हो जाएगा, तभी जाके आपके स्पिंडल का फॉर्मेशन भी तो करना है जो क्रोमोसोम को सेपरेट करे। तो ये कब होगा, आपकी एम फेज में, जब इसको सी डी के वन और साइक्लिन बी मिलेगा, क्योंकि यही प्रोटीन है जो सेंट्रियोल को सेपरेट कराएंगे in the M phase, specially prophase, by C D K one और साइक्लिन बी के थ्रू ये होगा। ठीक, तो सिंपल सी स्लाइड है लेकिन इंफॉर्मेशन इसमें काफी सारी है। डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि सेंट्रियोल डुप्लीकेशन कहाँ शुरू होता है, एस फेज में, या ये पूछ लिया जाए कि सेंट्रियोल डुप्लीकेशन के लिए कौन सा सीडीके और साइक्लिन चाहिए रहेगा, तो आप क्या कहोगे कि डुप्लीकेशन के लिए सीडीके टू और साइक्लिन ई चाहिए है, लेकिन सेपरेशन के लिए चाहिए है सीडीके वन और साइक्लिन बी। अगर हम कह दें कि स्पिंडल फॉर्मेशन के लिए क्या चाहिए पड़ेगा, तो जरा बताइए। यहाँ पे थोड़ा इसको और इनरिच्ड कर दिया जाता है और अब पूछा जा रहा है स्पिंडल फॉर्मेशन के लिए जरा बताइए कौन सा साइक्लिन सीडी के चाहिए रहेगा। ट्यूब्यूलिन सिंथेसिस के लिए कौन सा साइक्लिन और सीडी के चाहिए रहेगा? स्पिंडल फॉर्मेशन के लिए बता रहे हैं, ठीक। तो स्पिंडल फॉर्मेशन के लिए चाहिए है आपके पास साइक्लिन बी होना चाहिए, that is cyclin B plus C D K one. Tubulin synthesis के लिए क्या चाहिए रहेगा? साइक्लिन टू। साइक्लिन टू कब से बनने लगा भाई? साइक्लिन ए बी सी डी के फॉर्म में था, साइक्लिन टू सी डी के टू। ट्यूब्यूलिन आपके जी टू फेज में हो रहा है, तो जी टू फेज के लिए एक हमने देखा था ना भाई साइक्लिन, वो फॉर्मूला याद रखिए, द एंटरटेनर एक्टर अमिताभ बच्चन, तो उससे समझ में आएगा ना। बिल्कुल ए होगा, साइक्लिन ए होगा और सी डी के वन होगा। तो जरा संभल के, क्योंकि केवल और केवल जी टू की बात हो रही है। अगर जी टू एम ट्रांजिशन की भी बात होती तब जाके आप साइक्लिन बी और सी डी के वन को कंसीडर कर लेते, लेकिन ये आपका कहाँ पे होता है? जी टू में होता है। तो जी टू में होता है तो साइक्लिन लिखिए ए प्लस सी डी के ए। तो ऐसे कंफ्यूज मत होइए, ये बहुत छोटी सी इंफॉर्मेशन है, एक ट्रिक से पूरा सॉल्व हो रही है। फिर भी अगर आप ऐसे कहोगे साइक्लिन बी है, साइक्लिन ई है, डी है, तो फिर गड़बड़ काम है। और ऐसा कुछ घुमाया भी नहीं, बिल्कुल स्ट्रेट फॉर्म में पूछ लिया है। ऐसे तो क्वेश्चन आते भी नहीं है आजकल, आपको पता है, आगे पीछे एक दो लाइन कहानी वाली होती है। ठीक, तो समझ में आया कि क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो कैसे सॉल्व करना है उसको।
तो जो आपको पहले दिन, पहले दिन मतलब कि अभी जो हमने सेल डिवीजन पढ़ा था पहली क्लास में, उसमें मैंने आपको बताया था हर एक फेज का कैरेक्टर। तो जो फेज में आपके जो कैरेक्टर हैं उसी फेज के सामने जरा एक बार ये साइक्लिन सीडी के लिख दीजिएगा, तो आप ऑटोमेटिक चीजें क्लियर हो जाएंगी। जी टू फेज में जो जो है, अब सेंट्रियोल डुप्लीकेशन कंप्लीशन की बात कर दी जाए, क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि सेंट्रियोल डुप्लीकेशन कंप्लीट किस फेज में हुआ, तो फेज तो आपको पता है जी टू, लेकिन पूछ लिया जाए किसके थ्रू कंप्लीट हुआ, तो अगेन आप यही चूज करोगे, क्योंकि इसी फेज में सेंट्रियोल डुप्लीकेशन खत्म हुआ था। ये क्या लिखा है, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन स्टार्ट, तो कंप्लीशन कहाँ आप जी टू फेज में करें, तो फिर आप इसको चूज करो। स्टार्टिंग इनिशिएशन की बात हुई तो एस फेज का मतलब C D K two cyclin E को कर लीजिए चूज, लेकिन कंप्लीशन की बात हुई तो यहाँ पे आओगे, ट्यूब्यूलिन की बात हो जाएगी यहाँ आ जाओगे, डीएनए चेकिंग डैमेज चेकिंग की बात हुई तो अगेन यहाँ पर पहुंच जाएंगे आप। ठीक, तो ये बात माइंड में रखनी है। अब एक चीज और देखिए, गोलू ने एक बात कही है कि जो साइक्लिन ई है वो जी वन एस ट्रांजिशन के लिए होता है। जी वन एस ट्रांजिशन के लिए नहीं होता भाई, जी वन से जब एस में पहुंचना रहता है, पूरा एस में जब जाना है, जी से हट के जब एस में जा रहे थे तब जाके वो एस में जरूरत था आपका, साइक्लिन ए था, साइक्लिन ई था। और ट्रांजिशन मतलब कि एक ऐसा फेज होता है जहां पे सेल शिफ्ट हो रही होती है, तो शिफ्टिंग में ट्रांजिशन मतलब कि कैसा होगा, एक इनिशिएशन होगा, एक पूरा आउट आउट पॉइंट होगा। तो इनिशिएशन कहाँ पे, साइक्लिन आपके फोर सिक्स डी से शुरू होता और खत्म हो रहा था ई ए पे, और उसके साथ था सी डी के टू। तो इसको थोड़ा सा याद रखिए अच्छे से। तो एस फेज के लिए ऐसा नहीं है कि केवल ए ही होगा, जैसा कि आपको बताया गया था कि फाइनल आउटकम ए और ई दोनों थे, तो वो आप मेंशन करेंगे। ठीक, चलिए, ये सब ऐसा है जब आप इसको बार बार पढ़ोगे, फिर उसके बाद जो नोट्स हैं जहां आपको मौका मिले उनको लिखते जाइए, कनेक्ट करते जाइए, तब जाके क्लियर होगा। आप सोचे एक लाइव क्लास में आपको ये याद हो जाए तो याद नहीं होगा, समझ में सब आ जाएगा सारी चीजें, लेकिन जैसा कि याद करने के लिए आपको एक बार जरूर उसको रिवाइज करना होगा, तो थोड़ा रिवाइज करिए।
ये डायग्राम कहाँ पड़ा हुआ था भाई? जब मैं आपको माइक्रोट्यूब्यूल बता रही थी तब हमने बड़े अच्छे से पढ़ा था माइक्रोट्यूब्यूल ऑर्गेनाइजिंग सेंटर के बारे में, जिसका एक एग्जाम्पल था सेंट्रोसोम। तो अब फिर से आपका सेंट्रोसोम की थोड़ी सी कहानी आएगी, क्योंकि सेंट्रियोल तो यहाँ चाहिए ही चाहिए है। तो अगला काम क्या है? स्पिंडल का फॉर्मेशन। लेकिन स्पिंडल फॉर्मेशन करने से पहले आपको सेंट्रियोल को तो बनाना है। जब आपके सेंट्रियोल बनेंगे तब जाके उसी सेंट्रियोल से बनना है क्या आपका स्पिंडल, ठीक। तो ये बिल्कुल पुराना वाला ही डायग्राम है। तो ये आपका पूरा कहलाता है ऑर्गेनाइजिंग सेंटर। ऑर्गेनाइजिंग सेंटर है, सेंटर है तो काफी सारी चीजें इसके पास होंगी। क्या-क्या होंगी? जैसे इसके पास सेंट्रियोल होंगे, कुछ मटेरियल भी होगा जिसको पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल कहा जाता है। और जब आपका ये पूरा माइक्रोट्यूब्यूल का फॉर्मेशन होना होगा तो पहले क्या बताया था मैंने आपको कि आपको एक नींव रखनी पड़ेगी, और वो जो नींव है, पहला कॉम्प्लेक्स है, वो कहलाता है TERC, gamma tubulin ring complex. और इसी पे आप माइक्रोट्यूब्यूल को बना रहे थे। जब आपके माइक्रोट्यूब्यूल बन जा रहे थे और वो ही माइक्रोट्यूब्यूल आपके फाइनली सेट में थे, तो आपने उनको सेंट्रियोल कहा था। लेकिन ये जो सेंट्रियोल बना है ना, ये आसानी से नहीं बनता, आपको थोड़ी सी मेहनत करनी रहती है। तो इसको सेंट्रियोल साइकिल कहा जाता है या सेंट्रियोल फॉर्मेशन साइकिल, जिसके बारे में हम देखेंगे। उससे पहले मैं सेंटर के बारे में आपको बता देती हूँ। तो सेंट्रोसोम साइकिल कोऑर्डिनेशन की अगर आप बात करें तो ये इंश्योर करता है, ये जो साइकिल है ये पूरा का पूरा ऑर्गेनाइजिंग सेंटर जरूरी है, जिससे जो आपका माइक्रोट्यूब्यूल बन रहा है उसका बाईपोलर या बाईपोलर स्पिंडल का फॉर्मेशन हो, और ये जरूरी होते हैं क्रोमोसोम सेग्रीगेशंस के लिए। इंटरफेस से शुरू हो जाता है ये सारा कुछ होना। सेंट्रोसोम की बात करें तो दो सेंट्रियोल यहाँ पर सराउंडेड होते हैं पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल से। सेंट्रोसोम स्ट्रक्चर की बात करें तो ये जो सेंट्रियोल बना है उसके पास नाइन ट्रिपलेट माइक्रोट्यूब्यूल होंगे जो आपस में असेंबल होंगे, और शुरुआत होनी है गामा टर्क कॉम्प्लेक्स से, जो एक न्यूक्लिएटिंग स्ट्रक्चर कहलाता है। साथ ही साथ आपका यहाँ पर मदर सेंट्रियोल होता है, इसको मार्क किया जाता है क्योंकि इसके पास कुछ एडिशनल अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं, और दूसरा होता है आपका डॉटर सेंट्रियोल। तो ये कुछ नहीं है, बस इंफॉर्मेशन लिखी हुई है सेंट्रोसोम के बारे में कि सेंट्रोसोम क्या है, क्या क्या इसमें प्रेजेंट होगा, सेंट्रियोल होंगे, पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल होगा, इनिशिएशन शुरू होना है आपके टर्क कॉम्प्लेक्स से, और उसके बाद जो माइक्रोट्यूब्यूल बन रहा है वो कितना होगा, ट्रिपलेट वाला होगा, और साथ ही साथ नाइन माइक्रोट्यूब्यूल से ये पूरा एक बनता है। ठीक, तो ये पुरानी वाली ही कहानी है, नई कहानी ये वाली है जिसमें हमें पूरा साइकिल देखना है कि जो सेंट्रोसोम होता है उसमें पूरी साइकिल वो चलती कैसे है। तो सेंट्रोसोम मतलब कि अगेन माइक्रोट्यूब्यूल ऑर्गेनाइजिंग सेंटर है जिसमें है सेंट्रियोल। तो आपको इन्हीं सेंट्रियोल को मैच्योर करना है। तो अगर आप सेंट्रियोल मैच्योरेशन की बात करें ना तो throughout the cell cycle ये चलता रहता है। शुरुआत अगर आप देखेंगे तो जी वन से हो गया है, फिर कुछ मॉडिफिकेशन एस में होंगे, फिर जी टू एम में होगा और फिर फाइनल एम में होगा। तो याद आपको क्या रखना है कि जी वन में क्या हो रहा है, एस में क्या हो रहा है, जी टू एम में क्या हो रहा है और एम में क्या हो रहा है। ये जरूरत पड़ती है यहाँ पे याद करने की। पीसीएम एक टर्म आएगा, इसका फुल फॉर्म होता है पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल, ठीक। तो स्टेप वन में सबसे पहले क्या किया जाएगा, अगर आप यहाँ पर देखें तो देखने में आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो सेट बना हुआ है इसमें केवल एक ही सेंट्रियोल है। एक सेंट्रियोल इस सेट के पास है और दूसरा सेंट्रियोल इस सेट के पास है, तो केवल एक है। तो पहला काम हमें क्या करना है कि इसको डुप्लीकेट करना है। डुप्लीकेट करेंगे तभी एक डॉटर बनेगा, एक मदर बनेगा, क्योंकि हमें दो सेंट्रियोल चाहिए रहेंगे, इस पोल पे भी दो चाहिए, इस पोल पे भी दो चाहिए। तो इनिशियली जो है वो एक होता है। तो यहां से आपकी साइकिल शुरू होने वाली है। तो स्टेप वन यहां पर लिखा हुआ है क्योंकि ये काइंड ऑफ वही डायग्राम है जो यहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया है। तो ये क्या है आपके, ये है आपके सेंट्रियोल, और सेंट्रियोल के चारों तरफ एक आपका मटेरियल है जिसको पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल पीसीएम कहा जाता है। और आपस में ये जो सेंट्रियोल है अभी अटैच्ड हैं या लिंक्ड हैं, ये क्या है आपके लिंक हैं, ठीक। तो सबसे पहले जी वन एस बात करी जाती है, कई बार जी वन फेज भी लिखा रहता है, कई बार जी वन एस लिखा रहता है। तो ये कहानी आपकी कंबाइंडली है जी वन एस की। तो जी वन एस में सबसे पहले क्या होता है कि पहला स्टेप प्रोसेंट्रियोल फॉर्मेशन। तो प्रोसेंट्रियोल मतलब कि दूसरे सेंट्रियोल का फॉर्मेशन होगा। ये, ये आपका मदर सेंट्रियोल जिसे केवल सेंट्रियोल कहा जाता है, डॉटर सेंट्रियोल को आप प्रोसेंट्रियोल कहते हैं, ठीक। तो करना क्या है कि प्रोसेंट्रियोल का फॉर्मेशन कर दीजिए। तो जी वन एस में आपके सीडीके होते हैं और साथ ही साथ पोलो लाइक काइनेज फोर भी यहाँ होता है, जो करता है कि सेंट्रियोल से प्रोड्यूस करता है डॉटर प्रोसेंट्रियोल के लिए, जो एलोंगेटेड होता है या बड़ा होता है एस फेज में, इसीलिए कलेक्टिवली क्या है, जी वन एस फेज है। तो जी वन में सिंथेसिस होगा, एस फेज में एलोंगेशन होगा। तो फाइनली कह दिया जाता है कि जी वन एस फेज में सिंथेसिस और एलोंगेशन होगा। तो पहला स्टेप क्या होने वाला है, पहले स्टेप में आप कराइए सिंथेसिस प्लस इलोंगेशन।
सिंथेसिस प्लस इलोंगेशन। तो बस ये हो गई आपका एलोंगेशन। और किसकी प्रेजेंस में होगा? सीडी के होने चाहिए। तो जी वन एस की बात कर रहे हैं तो जी वन एस में कौन सा साइक्लिन सीडी के होगा आप खुद मुझे बता सकते हैं, दैट इज फोर सिक्स, तो वो ही होने वाला है। तो फोर सिक्स यहां पर होंगे। सीडी के कौन सा होगा? फोर सिक्स होगा, लाइक that. तो ये सारे मिलके पोलोकाइनेज आपका फोर होगा। सिंथेसिस करा देंगे, एलोंगेट करा देंगे। तो आप देखेंगे तो आपको मिला क्या कि एक यहां पर मिल गया और दूसरा ये, और इन दोनों के पास एक तो मदर था और दूसरा सिंथेसिस हो गया डॉटर, तो दोनों के पास एक एक डॉटर आ गया। लेकिन अभी भी ये क्या है, अटैच है एक दूसरे के साथ। एक लिंकर प्रोटीन होता है, उस लिंकर प्रोटीन से अटैच्ड है, तो आपको लिंकर का क्लीवेज कराना है। तो अगला काम वही है कि लिंकर का क्लीवेज करा दीजिए। तो नेक्स्ट चीज क्या होने वाली है, क्लीवेज की। तो क्लीवेज करा दिया, लेकिन क्लीवेज ऐसे ही नहीं होगा। क्लीवेज के लिए आपको एक और प्रोटीन चाहिए रहा होता है जिसके लिए कहा जाता है नेक टू। तो क्लीवेज होता है किसके थ्रू, नेक टू के थ्रू। तो बस नेक टू के थ्रू हो जाएगा आपका क्लीवेज। और साथ ही साथ यहां पर काइनेज कुछ होते हैं जैसे polo like kinase one, Aurora kinase one, ये क्या करते हैं, पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल या पीसीएम को थिक करने का काम करते हैं। तो अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखें तो यहां पर पीसीएम है लेकिन थोड़ा सा थिन है। अब क्या किया जाएगा, जैसे ही पहले क्लीवेज होगा और क्लीवेज होने के बाद पीसीएम को थिक किया जाएगा। क्लीवेज हो गया प्लस पीसीएम में थिकनेस इंक्रीज करी जाएगी, इसको किया जाएगा थिक। और थिक किसके थ्रू होगा, एक तो आपका पॉल लाइक काइनेज होता है, पोलो लाइक काइनेज वन और अरोरा काइनेज ए, बी नहीं है, अरोरा काइनेज ए यहां होगा। अरोरा काइनेज बी हमने कहां पढ़ा है, एम फेज में पढ़ा है। तो ये अभी अगर आपसे पूछा भी जाए कि भाई सेंट्रोसोम या सेंट्रियोल में पीसीएम की थिकनेस कौन करता है, Aurora kinase A B C D, तो ए होगा यहाँ पे। तो थिकनेस हो गई। अब जैसे ही थिकनेस हो गई तो आगे चल के क्या करना है, इनको सेपरेट करना है। तो बस अगली कहानी आपके सेंट्रोसोम थर्ड स्टेप सेपरेशन की होती है, जिसमें हर एक सेंट्रियोल प्लस में procentriole, mother and daughter centriole, इनको सेपरेट किया जाएगा और दो मैच्योर सेंट्रोसोम अपोजिट साइड में चले जाएंगे। तो अगला काम क्या है, सेपरेशन का। तो यहां पर हो गया है सेपरेशन।
और सेपरेशन किसकी मदद से होगा? अरोरा काइनेज ए, बी और पोलो लाइक काइनेज वन के थ्रू। तो सेपरेट होके कहाँ पे पहुँच गए हैं? अपोजिट पोल पे पहुँच गए हैं। और जब ये अपोजिट पोल पे पहुँचे तो मैं इसको कलेक्टिवली कह सकती हूँ सेंट्रोसोम। तो ये होगा एक सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम क्यों कह रही हूं? क्योंकि इसमें सेंट्रियोल है, पीसीएम है, सारी चीजें हैं। और ये होगा आपका अनदर वन सेंट्रोसोम। क्यों इसको दूसरा सेंट्रोसोम? क्योंकि इसमें इसके पास भी सेंट्रियोल है, पीसीएम है, सारी चीजें हैं। तो कुछ इस तरीके से इनका सेपरेशन हो जाता है। और जैसे ही इनका सेपरेशन होगा तो स्पिंडल फाइबर की मदद से क्रोमोसोम का कुछ इस तरीके से सेपरेशन हो जाता है। सेपरेशन होगा तो फिर से इनको इनकी इनिशियल स्टेज पे लेके आएँगे। तो पोलो लाइक काइनेज वन यहाँ पर आएगा जो कि प्रमोट करता है डिसएंगेजमेंट के लिए। डिसएंगेजमेंट मतलब जो आपका पीसीएम यहाँ थिक हुआ था उसको अगेन डिग्रेड करके सेपरेट कर देगा, डिसएंगेज्ड कर देगा और फिर से आपके दोनों सेंट्रियोल, डॉटर सेंट्रियोल को डिसअपियर करके, डिसएंगेज्ड करके मदर सेंट्रियोल को अगेन कनेक्ट करेगा और फिर से दूसरी साइकिल के लिए इसका सिंथेसिस फिर शुरू होगा, फिर से इसको डिसअसेंबल, डिसएंगेज्ड किया जाएगा, फिर सिंथेसिस होगा। तो भाई ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। मदर और सेंटर फ्यूज नहीं हुए होते हैं, एसोसिएटेड जरूर रहते हैं दोनों एक दूसरे से, लेकिन ये बिल्कुल कंप्लीटली सेपरेट रहते हैं, क्योंकि अगर आप इनका ओरिएंटेशन देखें तो ये कुछ एल शेप का ओरिएंटेशन बनाते हैं लाइक that. तो फ्यूजन नहीं कह सकते, लेकिन डेफिनेटली इनमें एसोसिएशन होता है। और इस फेज में इनको डिसअसेंबल या डिसएंगेज्ड किया जाता है। ठीक, तो ये आपकी सेंट्रोसोम साइकिल है पूरी कि सेंट्रियोल कहाँ से शुरू हुआ, तो थ्रू आउट द सेंट्रियोल आपको दिख रहा है। जी वन एस ट्रांजिशन में इसका सिंथेसिस एलोंगेशन हो रहा है। फिर जब आप जी टू की बात करेंगे तो जी टू में क्या होता है, कंप्लीट हो जाता है इसका सिंथेसिस, जैसा कि हम पढ़ते हैं सेंट्रियोल डुप्लीकेशन कंप्लीट होता है। तो देखिए जरा कंप्लीट हो चुका है, प्रॉपर इसकी क्लीवेज भी कर दी है, ये फुल्ली मैच्योर है, ये फुल्ली मैच्योर है, लेकिन सेपरेशन कहाँ हो रहा है, एम फेज में। तो कुछ इस तरीके से सेंट्रियोल की कहानी चलती रहती है, सेंट्रोसोम की कहानी चलती रहती है। देखिए यहाँ पर दोनों इन्वॉल्व हैं, एक तो आपका जी वन भी इन्वॉल्व है और एस भी इन्वॉल्व है। तो जी वन प्लस एस क्या लिखा है, G one oblique S, that is not G one transition, आप इसको नहीं कह सकते। जी वन में सिंथेसिस होना है, एस में एलोंगेशन होना है, आप ऐसे भी इसको कह सकते हैं। क्योंकि देखिए एक चीज और मैं आपको बता दूँ, जब हम मेजोरिटी में पढ़ते हैं तो हम कह देते हैं कि एस फेज से सेंट्रियोल सिंथेसिस शुरू हुआ, लेकिन जब आपसे थोड़ा सा और एडवांस लेवल पे पहुंचते हैं तब आपको बता, कई बार बुक में लिखा हुआ रहता है कि जी वन और एस से शुरू हो गया है, ठीक। तो अगर जी वन एस लिखा है तो भी आप इसको कंसीडर करेंगे, बाकी एस फेज तो रहेगा, तो बिल्कुल आप इसको सी डी के टू कह सकते हैं। तो सी डी के टू लिख दीजिए, ठीक। तो समझ में आई सेंट्रोसोम की पूरी साइकिल कि कैसे ये शुरू हुआ है और कहां तक ये जाएगा। चलिए, तो समझ में अगर आ गया है तो जरा इसको देख लीजिए। ये भी एकदम आपका वही फ्लो डायग्राम है जिसमें बताया गया है कि जीवन में क्या होना है, एस में क्या होगा, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा और सेपरेट करके, जैसे कंफ्यूजन अगर है तो थोड़ा सा खत्म हो जाए। तो जीवन फेज में क्या है, सिंगल सेंट्रोसोम होगा, तो वो जो जीवन लिखा हुआ है दैट इज सिंगल सेंट्रोसोम होगा। लेकिन जी वन एस मतलब कि लेट जीवन की बात हो रही है और इनिशिएशन ऑफ एस की बात हो रही है, इसीलिए इसको मैंने ट्रांजिशन यहाँ मेंशन कर दिया है। मतलब ये लेट जीवन की बात होगी, इनिशिएशन ऑफ एस। तो यहाँ पर स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन शुरू हो जाएगा, दैट इज स्पिंडल फॉर्मेशन, मतलब कि असेंबली नहीं, ट्यूब्यूलिन सिंथेसिस आप कह सकते हैं, या तो आप कह सकते हैं कि स्पिंडल यहाँ बनना शुरू हो जाएंगे। दैट्स इट, बहुत छोटे से माइन्यूट में। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन भी आपकी एस फेज में शुरू हो रहा है। पोलो लाइक काइनेज फोर होगा जो कंट्रोल करेगा सेंट्रियोल डुप्लीकेशन के लिए। जी टू में डुप्लीकेशन कंप्लीट होगा। फिर इसके बाद जब लेट जी टू की बात करेंगे तो लेट जी टू में क्या होगा, सेंट्रोसोम डिसजंक्शन मतलब क्लीवेज हो जाएगा। क्लीवेज होने के बाद जैसे ही एम में पहुंचता है तो साइक्लिन बी होगा, सी डी के वन होगा, जहां सेंट्रियोल सेपरेशन अपोजिट पोल पे पहुंच जाएंगे। आफ्टर सेपरेशन सेंट्रियोल जो आपके स्पिंडल फाइबर है वो एक्सटेंड करना शुरू कर देंगे, दोनों सेंट्रोसोम मूव में जाएंगे और पुल कर लेंगे किसके लिए, क्रोमोसोम के लिए। लेकिन माइक्रोट्यूब्यूल है तो मोटर प्रोटीन यहां पर डाइनिन होगा। तो बस वो ही लिखा हुआ है कि डाइनिन और मोटर प्रोटीन मतलब कि स्पिंडल फाइबर माइक्रोट्यूब्यूल है, तो ये क्रोमोसोम को सेपरेट करेंगे और सेपरेशन हो गया तो कहानी खत्म। तो ये एक ऐसा डायग्राम है जिसमें कंबाइंड में थोड़ी सी और चीजों को लिख दिया गया है।
ठीक, एक्चुअली देखिए सेंट्रियोल के साथ वही मैंने कहा कि अगर आप जीवन की भी बात कर रहे हैं तो आपको लेट जीवन की बात करनी होगी, क्योंकि लेट जीवन में इनिशिएशन, देखिए जिस चीज की ज्यादा जरूरत पहले होती है उसको पहले बना दिया जाता है। ऑल्दो मैं आपको बता दूं ये सारी प्रोसेस साइमल्टेनियसली चल रही होती है। क्यों साइमल्टेनियसली? क्योंकि अगर कोई सेल है, ये कैसा है, साइकिल है। सेल क्या है, साइकिल है, मतलब चलता जा रहा है, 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 कुछ ऐसा। तो यहाँ पर चीजें एकदम स्टेबल नहीं होती। आप ये नहीं कह सकते कि सेंट्रियोल की सिंथेसिस केवल और केवल एस फेज से शुरू होगी, ये कांस्टेंट है, जी नहीं। साइकिल फॉर्म में तो लेट जीवन से यहाँ पर शुरू हो जाता है, लेकिन मेजोरिटी ऑफ सिंथेसिस हमें कहाँ देखने को मिलता है, एस फेज में। इसीलिए हम कह देते हैं कि भाई डुप्लीकेशन इनिशिएशन एस फेज में शुरू हो रहा है। फिर इसके बाद कंप्लीशन हमने देखा कि कंप्लीट एस फेज हमने देख ली, अगेन हमें देखा कि यार अभी तक बना नहीं है पूरा सेंट्रियोल, तो क्या कह देंगे completion of the duplication of centriole G two phase में होगा। ठीक, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सारा का सारा हो सकता है भाई, कुछ ऐसा भी हो कि डुप्लीकेशन आपकी लास्ट एस फेज में and initiation of G two phase में खत्म हुआ हो, तो ये पूरा साइक्लिक फॉर्म में होता है। तो कभी अगर ट्रांजिशन की इसीलिए बात करी जाती है, ट्रांजिशन इसीलिए सेफ साइड होता है जहां पे आप कह सकते हैं कि ये फिनोमिना दोनों फेजेस में है, लेट जी वन और initiation of S phase, G one S बना दिया। एस से जी टू बहुत माइन्यूट होता है क्योंकि दोनों अलग अलग फेजेस होती हैं, यहाँ पर जी टू में डायरेक्ट कंप्लीशन किया जाता है। लेकिन जी टू एम कुछ ऐसा फिनोमिना है जो जी टू लास्ट तक है लेकिन एम फेज में भी दिख रहा है, तो आप जी टू एम कह दें, इसीलिए ये ट्रांजिशन यहाँ पर होते हैं। क्वेश्चन में जब पूछा जाएगा तो क्वेश्चन में एक ही फेज दी जाएगी। एक बात आराम से सुनिए, कान खोलकर सुनिए, जब भी आपको क्वेश्चन आएगा तो ऐसा नहीं है कि आपको वही वही घुमा देंगे। ये जब आपको पढ़ाया जाता है तो एक पॉसिबिलिटीज बता दी जाती है, क्योंकि जैसा आपको बताया कि डुप्लीकेशन एस फेज में होगा तो एस फेज ही आपसे हमेशा पूछा जाएगा, लेकिन एस फेज की जगह अगर जी वन एस फेज आया है तो उसको भी आप टिक कर सकते हैं। इसीलिए ये चीज बताई जाती है कि एक होता है क्लोजेस्ट ऑप्शन और एक होता है उसी के एसोसिएटेड। अगर दोनों आपसे पूछे गए हैं तो आप फिर एस फेज ही ऑप्ट करोगे, लेकिन एस फेज नहीं है तो जी वन एस ट्रांजिशन भी आप ऑप्ट कर सकते हैं। ठीक, तो ये एक पॉसिबल आउटकम होते हैं। जो चीज है एकदम स्ट्रिक्ट मत रहिएगा। जब भी साइकिल, सेल साइकिल की बात आती है, साइक्लिन के केस में जब हम बात करते हैं तो चीजों पे एकदम स्टिक मत रहा करिए कि अच्छा ये पढ़ा है जीवन भर तो ये ही होगा। कुछ आपके पॉसिबल स्टेटमेंट भी बनते हैं जिनको भी आपको माइंड में रखना है एक चीज। और मैं अगेन बार बार कह रही हूँ, ये जो बार बार आता है साइक्लिन जी, जी टू में कौन सा साइक्लिन होगा, इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा, उसके लिए मैं दस बार कह चुकी हूँ कि आप एक बार अच्छे से सारी चीजों को पढ़ लीजिए, रिवाइज कर लीजिए, तो ऑटोमेटिक ये जितने डाउट हैं वो आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। और एक चीज मैंने देखी है, जब मैं थोड़ा आप लोगों को कुछ अच्छा बताने की कोशिश करती हूँ एडवांस लेवल का कि चलिए भाई इसका ये पॉसिबल आउटकम भी बनता है ना, तो फिर आप लोग उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते, क्योंकि जो प्रीवियस नॉलेज है फिर उस पर अड़ जाते हो कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा होगा, तो उसके साथ रहोगे तो उसी में डूबे रहोगे। फिर अगर कोई पॉसिबल स्टेटमेंट वाला जैसा कि आजकल CSIR में आता है तो सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो अगर कोई पॉसिबिलिटीज बताई जाती है तो उसको साइड में नोट डाउन करते जाओ करते जाओ, जब क्लास खत्म होगी तो वो सारा एक साथ जुड़ के आ जाएगा, तो ऑटोमेटिक आपको समझ में भी आएगा। एकदम से बहुत वहीं पे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, वहीं पे घुस जाने की जरूरत नहीं है कि अच्छा ये अभी ऐसा था, अभी ऐसा क्या हुआ। इसीलिए मैं बार बार वहां कनेक्ट भी कर देती हूँ कि भाई ये ऐसा है, लेकिन एक पॉसिबिलिटीज कुछ ऐसी भी हो सकती है। अब जैसे हमने देखा कि भाई आपने बना दिया है, दोनों सेंट्रियोल्स थे, पूरा पूरा स्प्लिट कर दिया, सेपरेट कर दिया, लेकिन सेंट्रियोल के सेपरेशन भर से काम नहीं होना। अब आपको माइक्रोट्यूब्यूल भी चाहिए। जब आपको माइक्रोट्यूब्यूल चाहिए तो कुछ इस तरीके की आपकी असेंबली होगी ट्यूब्यूलिन में। तो बस इसी असेंबली को आपको देखना है कि ये कैसी होती है, कैसे काइनेटोकोर से अटैच्ड होगी और इसके क्या-क्या पार्ट होते हैं। तो माइक्रोट्यूब्यूल का याद है, पोलरिटी को शो कर रहा था, एक नेगेटिव एंड होगा और एक पॉजिटिव एंड होगा। तो नेगेटिव एंड जो है वो आपका किस तरफ होता है, सेंट्रियोल की तरफ होगा, और एलोंगेशन पॉजिटिव साइड से होगा, तो यहां से सिंथेसिस होनी शुरू होगी तो आगे की तरफ बढ़ेगा, तो ये अपोजिट एंड पॉजिटिव एंड कहलाएगा। बाइंडिंग के केस की बात करें तो पॉजिटिव एंड हमेशा किससे बाइंड करेगा, काइनेटोकोर से। तो जो पॉजिटिव एंड होता है ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल, ये बाइंड करता है विद काइनेटोकोर। किससे बाइंड करेगा, काइनेटोकोर से जाके बाइंड कर लेगा। एक चीज ये भाई पूरा लिख दे, नहीं तो ये काइनेटोकोर।
तो काइनेटोकोर से इसकी बाइंडिंग हो जाएगी और सेपरेशन हो जाएगा। तो अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखें तो ये कुछ ऐसा सा दिखता है। कैसे? ये होगा आपका नेगेटिव एंड, दूसरा कहलाता है आपका पॉजिटिव एंड, और यहीं पर होता है एक इनर काइनेटोकोर और ये कहलाता है आउटर काइनेटोकोर। तो इनर काइनेटोकोर जहां से आपका कुछ इस तरीके से अटैचमेंट होगा और कुछ प्रोटीन का ये पूरा कॉम्प्लेक्स होता है। तो आउटर काइनेटोकोर बेसिकली ये पूरा कॉम्प्लेक्स है और आउटर काइनेटोकोर में ही दो चीजें आती हैं। इनर काइनेटोकोर आप समझ गए ये है, और जब हम आउटर की बात करें तो आउटर काइनेटोकोर में दो कॉम्प्लेक्स आएंगे, N D C eighty and dam one, ये होते हैं। ये जो प्रोटीन कॉम्प्लेक्स होते हैं ये बेसिकली करते क्या हैं, ये कॉम्प्लेक्स ऑफ प्रोटीन जो है इनका काम ही है कि यहाँ पर ये जो आउटर काइनेटोकोर है और इनर काइनेटोकोर है उसको एक साथ असेंबल करना। इनर काइनेटोकोर और आउटर काइनेटोकोर को असेंबल करने का काम इन्हीं प्रोटीन कॉम्प्लेक्स का होता है जो मेजोरिटी में पार्ट होते हैं आपके आउटर काइनेटोकोर के। ठीक, तो बस इन दोनों कॉम्प्लेक्स को बस थोड़ा माइंड में रखना है, आगे चल के इनका फंक्शन भी आपको समझ में आ जाएगा। अब सबसे पहले क्रोमोसोम अटैचमेंट की बात करें तो क्रोमोसोम अटैचमेंट आपके माइटोटिक स्पिंडल से होता है, लेकिन किस साइड से होगा? काइनेटोकोर से होगा। माइक्रोट्यूब्यूल का एक एंड पॉजिटिव एंड काइनेटोकोर पे होगा और दूसरा end that is negative end centriole की तरफ होता है। अगर हम ओरिएंटेशन की बात करें तो माइटोसिस की बात हो रही है तो बाई ओरिएंटेशन यहाँ पर होता है, साइड बाई साइड ओरिएंटेशन होता है यहाँ पे। काइनेटोकोर स्ट्रक्चर की बात करें तो एक स्ट्रक्चर आपका आउटर स्ट्रक्चर था, रिप्रेजेंट द आउटर काइनेटोकोर, और आउटर काइनेटोकोर में ही हमने एक डैम कॉम्प्लेक्स देखा था, एस के कॉम्प्लेक्स मेटाजोन के केस में इसको कहा जाता है, तो डैम कॉम्प्लेक्स ही आपका आएगा। और दूसरा इसी कॉम्प्लेक्स का पार्ट था आपका N D C A T. Inner kinetochore की बात करें जो अंदर की तरफ था और आउटर और इनर काइनेटोकोर को लिंक करता है ये प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। तो बस जो आपको बताया गया है वो यहाँ पर लैंग्वेज फॉर्म में लिख दिया गया है। अब काइनेटोकोर जो आपने बनाया हुआ है और जो अटैचमेंट होने वाला है स्पिंडल फाइबर का इस काइनेटोकोर से, तो ये अटैचमेंट सही हुआ है या नहीं ये भी तो जानना जरूरी है। हो सकता है भाई कि अटैचमेंट गड़बड़ हो, तो अटैचमेंट एरर हो सकता है एक तो, दूसरा हो सकता है करेक्ट अटैचमेंट, दोनों ही चीजें यहाँ पर हो सकती हैं।
तो जब आप अटैचमेंट एरर की बात करेंगे तो एरर की बात करें मतलब प्रॉपर अटैचमेंट नहीं हुआ। तो इस डायग्राम में अगर आप देखोगे तो ये अटैचमेंट यहाँ पे हुआ ही नहीं है। तो मतलब ये कैसा सा दिख रहा है, लूज दिख रहा है, क्योंकि अटैचमेंट हुआ होता तो खींचा जाता और खींचता तो टेंशन क्रिएट होती। तो टेंशन यहाँ पर काफी लो है, तो लो है इसका मतलब कि क्या है कि अटैचमेंट नहीं हुआ, अटैचमेंट नहीं हुआ तो इनकरेक्ट या फिर आप एरर कहेंगे। ऐसी कंडीशन में एक्टिवेशन होता है अरोरा काइनेज बी का और स्पिंडल चेक पॉइंट को ऑन किया जाता है। दूसरा कहलाता है करेक्ट अटैचमेंट। हो सकता है भाई कि ये जो आपने पूरे स्पिंडल फाइबर बनाए काइनेटोकोर से अच्छे से अटैच्ड है, अच्छे से अटैच्ड है तो मतलब टेंशन हाई होगा क्योंकि अच्छे से पुल किया जा रहा है, खींचा जा रहा है। अरोरा काइनेज इनएक्टिव होगा और स्पिंडल चेक को ऑफ कर दिया जाएगा, क्या जरूरत है ऑन करने की। तो काइनेटोकोर का अटैचमेंट की जब बात करेंगे विद स्पिंडल फाइबर तो दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, या तो करेक्टली अटैच हो जाए या इनकरेक्ट अटैच हो जाए। तो पहले मैं आपको जरा एरर समझा दे रही हूं कि अगर एरर होगा तो क्या होगा। ओवरव्यू आप पूरे तरीके से समझ चुके हैं कि टेंशन लो होगा, एक्टिव होगा अरोरा काइनेज बी और स्पिंडल चेक पॉइंट हो जाएगा ऑन। डायग्राम यही वाला था, कॉम्प्लेक्स एक तो आपके एन डी सी एट्टी था और डैम वन कॉम्प्लेक्स था। तो कहानी कैसी होगी? कहानी ऐसी होगी भाई कि आपका अटैचमेंट सही हुआ है या नहीं हुआ है ये डिपेंड करता है टेंशन पे। तो वो जो टेंशन जितनी ज्यादा होगी मतलब अटैचमेंट करेक्ट हुआ है। तो टेंशन को सेंस किया जाता है काइनेटोकोर पे और फिर फॉस्फोराइलेशन होगा, नहीं होगा देखा जाएगा। टेंशन अगर ज्यादा है तो क्या जरूरत है फॉस्फोराइलेशन करने की, ऑलरेडी बेचारा तना हुआ सा है, टेंशन में है, तनाव में है, फिर हम फॉस्फोराइलेशन कर दें तो जरूरी नहीं। तो टेंशन अगर कम होगी तो फॉस्फोराइलेशन होगा, समझ गए। टेंशन अगर जो ऑलरेडी टेंशन में उसको क्या जरूरत है बहुत ज्यादा और फॉस्फोराइलेट करने की, है ना। तो टेंशन कम तब फॉस्फोराइलेशन होता है। अरोरा काइनेज भी काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्रेजेंस की बात करें तो ये प्रेजेंट होता है रिसाइड एट इनर काइनेटोकोर। तो जो आपका इनर काइनेटोकोर होगा यही कहीं पे लोकेशन हो जाएगा आपके अरोरा काइनेज का। अरोरा काइनेज एसोसिएटेड होता है क्रोमोसोमल पैसेंजर कॉम्प्लेक्स के साथ जिसे सीपीसी कहा जाता है। और साथ ही साथ जो आपका दूसरा कॉम्प्लेक्स होता है एनसीडी एट्टी, ये आउटर काइनेटोकोर की तरफ होगा। अब बात कहां से शुरू होगी? बात होगी कि जब काइनेटोकोर में टेंशन है ही नहीं, जब कोई तनाव नहीं है, जब कोई खिंचाव नहीं है, तो आप खुद मुझे बताइए कि यहां पर जब आपने चीजों को नहीं खींचा है तो ये जो आपके कॉम्प्लेक्सेस हैं दैट इज एन डी सी एट और डैम वन और साथ ही साथ अरोरा काइनेज काफी क्लोज होते हैं। समझने की कोशिश करिएगा, ये है आपके माइक्रोट्यूब्यूल, ये है आपका काइनेटोकोर, काइनेटोकोर, और यहां पर होंगे आपके microtubule that is spindle fibre. अब ये है तो स्पिंडल फाइबर है, तो एक तो आपका क्या होगा, इनर काइनेटोकोर होगा, तो ये स्ट्रक्चर क्या है आपका, इनर काइनेटोकोर है, दैट इज इनर। और यहां पर आप कंसीडर कर सकते हैं दैट इज आउटर काइनेटोकोर। इनर के पास ही प्रेजेंट होता है आपका अरोरा काइनेज बी, ए बी इसको लिख रहे हैं, that is Aurora kinase B. और यहां पर प्रेजेंट होने वाला है आपका वो कॉम्प्लेक्स वाला प्रोटीन जिसे कहा जाता है एन डी सी एट्टी। तो जब कोई टेंशन नहीं है, जब किसी भी तरीके की कोई टेंशन नहीं है, दैट इज नो टेंशन। जब टेंशन ही नहीं है तो पास पास में होंगे, बहुत क्लोज होंगे N C D, N D C eighty और साथ ही साथ आपके अरोरा काइनेज। जब ये बहुत पास पास है तो अरोरा क्या है, एक टाइप का काइनेज है। काइनेज है तो क्या करवा देगा, फॉस्फोराइलेशन करा देगा। तो फॉस्फोराइलेशन किस पे कराएगा, ये जो काइनेज बी है, अरोरा काइनेज बी फॉस्फोराइलेट कर देता है एन डी सी एट्टी के लिए, जिससे डिसस्टेबलाइजेशन हो जाता है किसी भी काइनेटोकोर में और माइक्रोट्यूब्यूल अटैचमेंट डिसस्टेबलाइज हो जाते हैं, तो स्टेबलाइजेशन खत्म हो जाता है। तो आया समझ में कि कैसे, अगर इनमें प्रॉपर टेंशन हुई होती तो ये दूर दूर होते, तो अरोरा काइनेज ऐसा नहीं है कि उतनी दूर खड़ा है और फॉस्फोराइलेशन करा दे। जब ये पास पास में होंगे फॉस्फोराइलेशन हो जाएगा, फॉस्फोराइलेशन हो जाएगा तो डिसस्टेबलाइजेशन यहां पर आ जाएगा, दैट इज डीस्टेबलाइजेशन। तो ये कहानी कुछ ऐसी होती है एरर अटैचमेंट की। तो कुछ ज्यादा यहाँ टेंशन नहीं लेनी है, बस एक बात को याद रखना है कि नो टेंशन मतलब एन डी सी एट्टी और अरोरा काइनेज आएंगे पास पास, पास पास आएंगे तो ये काइनेज इजीली फॉस्फोराइलेट करा देगा एन डी सी एट्टी के लिए, जिससे क्या हो जाएगा, डिस्टेबलाइजेशन हो जाएगा। बस इतनी सी कहानी इसमें है। फिर अगर आप करेक्ट अटैचमेंट की बात करें तो वही डायग्राम फिर से आएगा।
कि करेक्ट अटैचमेंट में क्या होता है कि कुछ इस तरीके से दूर दूर हो जाते हैं अरोरा काइनेज ए और साथ ही साथ एन डी सी एट्टी। तो वही लिखा है कि pull away from Aurora kinase B. जैसे ही अलग अलग होंगी तो Aurora kinase B no longer phosphorylated N D C eighty. तो जिससे क्या होगा, एक होता है दूसरा प्रोटीन जिसे प्रोटीन फॉस्फेटेज कहा जाता है, जो कि आउटर काइनेटोकोर में प्रेजेंट होगा। तो दूर दूर होने की वजह से अरोरा काइनेज बी इसको फॉस्फोराइलेट नहीं कर पाएगा एन डी सी एट्टी के लिए। और साथ ही साथ जो आपका फॉस्फेटेज प्रोटीन है पीपी वन, ये कंटिन्यू डीफॉस्फोराइलेट करता रहेगा इसके लिए। तो डीफॉस्फोराइलेट करना ही तो जरूरी है, क्योंकि डीफॉस्फोराइलेशन होगा तभी जाके क्या होगा, स्टेबल हो जाएगा, माइक्रोट्यूब्यूल और काइनेटोकोर अटैचमेंट हो जाएगा स्टेबल। तो दोनों चीजें हो रही भाई, स्टे, आ, स्टेबल करने के लिए डीफॉस्फोराइलेशन करना है। तो डीफॉस्फोराइलेशन आपका किसके थ्रू होगा, एक तो प्रोटीन फॉस्फेटेज होता है, साथ ही साथ अरोरा काइनेज फॉस्फोराइलेशन ही ना कराए, तो ना ही फॉस्फोराइलेशन हो रहा है, ऊपर से एक प्रोटीन अलग है पीपी वन जो डीफॉस्फोराइलेशन करा रहा है, तो अब इजीली कैसा हो जाएगा, एक स्टेबल अटैचमेंट यहाँ पर आ जाता है। तो मतलब कैसा हो गया है, करेक्ट अटैचमेंट है। तो ये कहानी है आपकी अटैचमेंट की, दैट इज करेक्ट और एरर वाला। कुछ टाइप भी होते हैं आपके अटैचमेंट के, जैसे पहला टाइप होता है एम्फीटेलिक। एम्फीटेलिक मतलब क्या होता है, एम्फी मतलब बोथ। तो बोथ मतलब क्या है कि ये बड़ा अच्छा यहाँ पर हुआ अटैचमेंट कि दोनों काइनेटोकोर, एक यहाँ पे काइनेटोकोर था, दूसरा काइनेटोकोर यहाँ था, तो माइक्रोट्यूब्यूल एकदम प्रॉपर टेंशन के साथ यहाँ पे अटैच्ड है। अटैच्ड है तो क्या है, एनडीसी 80 दूर है, अरोरा काइनेज दूर है, नो फॉस्फोराइलेशन, प्रॉपर अटैचमेंट। तो जो करेक्ट अटैचमेंट का एग्जांपल है दैट इज एम्फीटेलिक अटैचमेंट, जिसमें करेक्ट अटैचमेंट होता है। दूसरा जो अटैचमेंट है इसको कहा जाता है मीरोटेलिक। तो मीरोटेलिक में क्या होता है, one kinetochore attach to the microtubule from both the spindle pole. तो यहाँ पर क्या किया जाएगा ना कि काइनेटोकोर एक ही होगी, जैसे यहाँ पे एकदम आपको सेपरेशन दिख रहा है, बीच में बढ़िया गैप दिख रहा है, दो काइनेटोकोर अलग ही थी, मतलब कि कैसे, एक एंड सेकंड। मैंने आपको बताया था जितनी क्रोमेटिड उतनी ही काइनेटोकोर, ठीक। लेकिन यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये पास पास होते हैं ना कि एक ही काइनेटोकोर बनता है, तो एक काइनेटोकोर होने की वजह से चाहे आप इस तरफ के स्पिंडल की बात करें या इस तरफ के स्पिंडल फाइबर की, तो ये दोनों पोल के स्पिंडल फाइबर एक ही काइनेटोकोर से अटैच्ड होंगे। तो जब एक ही है तो सेपरेशन कैसे होगा, तो यहाँ पर कैसा हो जाएगा, एरर कनेक्शन, या फिर ये होगा आपका एरर अटैचमेंट।
एक और कैटेगरी है जिसको कहा जाता है सिंटेलिक अटैचमेंट। तो सिंटेलिक तो भाई और अजीब है, इसमें कितना था कि जितनी भी आपकी सिस्टर काइनेटोकोर थी, both sister kinetochore attach to the microtubule from same spindle pole. यहां पर आपकी काइनेटोकोर तो ठीक है दो थी, लेकिन जो आपके स्पिंडल फाइबर थे इस पोल वाले और इस पोल वाले, क्योंकि अपोजिट पोल था तो दोनों पोल के एक ही जगह आके अटैच्ड हो गए हैं, तो पूरे के पूरे जितने भी स्पिंडल फाइबर थे वो एक साइड से ही अटैच्ड हो रहे हैं। तो एक साइड से अटैच्ड हुआ तो फिर से ये वही कैटेगरी में जाएगा, दैट इज एरर और अटैचमेंट। फिर अगली अगर आप बात करें तो यहां पर क्या हुआ है, यहां पर करा गया है कि जो आपका only one kinetochore attach to the microtubule, तो काइनेटोकोर आपका कुछ इस तरीके से एक है और यहां से माइक्रोट्यूब्यूल अटैच्ड है और यहां पे तो है ही नहीं, तो ये भी आपका कैसा है, एरर में, दैट इज एरर। तो ये जो तीनों कैटेगरी आती हैं, मीरोटेलिक हो गया, सिंटेलिक हो गया, मोनोटेलिक हो गया, ये सारा एरर वाला होता है। और बाकी जो आपका रहने वाला है एम्फीटेलिक, वो ही बस करेक्ट अटैचमेंट को शो करता है। उसे आप यहां से भी समझ सकते हैं, करेक्ट होगा, फॉल्टी मतलब एरर अटैचमेंट। तो करेक्ट में बाई ओरिएंटेड अटैचमेंट होता है, इसको एम्फीटेलिक अटैचमेंट भी कहा जाता है, जिसमें हर एक क्रोमोसोम अटैच्ड होता है प्रॉपर माइक्रोट्यूब्यूल से और दोनों अपोजिट स्पिंडल पोल पर प्रेजेंट होंगे। मीरोटेलिक की बात करें तो इसमें एक काइनेटोकोर होगा। सिंटेलिक की बात करें तो काइनेटोकोर यहां पर दो होंगे, बोथ सिस्टर काइनेटोकोर, लेकिन माइक्रोट्यूब्यूल एक ही पोल से अटैच होगा। तो यहां पर काइनेटोकोर का दिक्कत है कि भाई एक है, यहां पर दो काइनेटोकोर हैं लेकिन एक ही पोल से सारे के सारे माइक्रोट्यूब्यूल आ जा रहे हैं, और यहां पर भी केवल वन माइक्रो काइनेटोकोर है, तो अगेन दिक्कत होगी। तो ये सारे के सारे आपके कैसे होंगे, एरर प्रोन में जाते हैं, दैट इज फॉल्टी अटैचमेंट की कैटेगरी में। तो क्वेश्चन आ सकता है कि अटैचमेंट कितने टाइप के होते हैं, तो टोटल फोर टाइप के हो सकते हैं। एम्फीटेलिक हो सकता है, मीरोटेलिक हो सकता है, सिंटेलिक हो सकता है एंड मोनोटेलिक होता है। इसमें एम्फीटेलिक करेक्ट है और बाकी सारे आपके एरर अटैचमेंट होते हैं।
तो बिल्कुल सिंपल था। इसको यहाँ पर मैंने थोड़ा Vedemy कैप्सूल के फॉर्म में लिखा है, लेकिन ये करेक्ट और इनकरेक्ट के बारे में लिखा हुआ है कि करेक्ट में हमने क्या क्या पढ़ा, इनकरेक्ट में क्या पढ़ा। तो करेक्ट में सबसे बड़ा तो क्या था कि जो आपके क्रोमोसोम थे वो वाई ओरिएंटेड थे, साइड बाय साइड कुछ अच्छे से प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पर आपका मोनो ओरिएंटेड होता है, मीरोटेलिक हो सकता है, सिंटेलिक होता है। ये एरर में हमने देखा था, that is incorrect attachment. Stability की बात करें तो ये स्टेबल होता है, परसिस्टेंस होता है, ये अनस्टेबल होता है, ट्रांजिएंट होता है। चेक पॉइंट यहाँ नहीं एक्टिव होगा, चेक पॉइंट का एक्टिवेशन यहाँ पर किया जाएगा। क्रोमोसोम सेग्रीगेशन यहाँ पर एक्यूरेट होंगे, यहाँ पर मिस सेग्रीगेशन होगा। और जो हम केस पढ़ते हैं एन्यूप्लॉइडी का, पॉलीप्लॉइडी का, वो आपके यहीं पर होता है, क्योंकि काइनेटोकोर जब प्रॉपर अटैच्ड नहीं होता, मोनो ओरिएंटेड मीरोटेलिक सिंटेलिक के केस में होता है, तब जाके आपको एन्यूप्लॉइडी और पॉलीप्लॉइडी का केस बनता है। टेंशन यहाँ पर प्रॉपर टेंशन होगी, जब प्रॉपर टेंशन होगी तभी जाके अच्छे से तनाव होगा। नो फॉस्फोराइलेशन करेक्ट असेंबली, यहाँ पर लैक होता है प्रॉपर टेंशन का। एरर करेक्शन की बात करें तो नो नीड, यहाँ पर करेक्शन किया जाएगा, अरोरा काइनेज बी के थ्रू यहाँ करेक्शन का करेक्शन किया जाता है। आउटकम की बात करें तो cell division with equal distribution of the genetic material, और फाइनल अगर इस तरीके का इनकरेक्ट अटैचमेंट है तो जो आपका आउटकम बनने वाला है that is cell cycle arrest करी जाएगी या एपोप्टोसिस में इसको भेज दिया जाता है। ठीक, तो ये डिफरेंसेस होते हैं आपकी अगर असेंबली करेक्ट है और इनकरेक्ट है। तो ये जरा एक बार आप देख लीजिए ये कुछ किस तरीके से ये सेंट्रियोल है, ये भी आपके सेंट्रियोल है, कलेक्टिवली सेंट्रोसोम कहा जाएगा। सेपरेशन हो गया। और ये देखिए ये काइनेटोकोर है जिसके पास कुछ मोटर प्रोटीन डाइनिन होंगे और कुछ इस तरीके से ये पूरे माइक्रोट्यूब्यूल से चलते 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 कहाँ पहुंचेगा, एक पोल पे पहुंच जाएगा। तो समझ में आया कि कैसे काइनेटोकोर क्रोमोसोम को लेके जाता है। तो कुछ इस तरह यहाँ पे पूरी डिसअसेंबली होती जाएगी फटाफट। काइनेटोकोर जा रहा है, यहीं पे आपका क्रोमोसोम होगा, काइनेटोकोर मतलब क्रोमोसोम, और कुछ इस तरीके से माइक्रोट्यूब्यूल पे चलते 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 एक पोल पे पहुंच जाएगा। स्टेबलाइजिंग एंड डीस्टेबलाइजिंग, स्टेबल मतलब क्या होता है? स्टेबल मतलब होता है स्टेबिलिटी आना। स्टेबिलिटी टर्म आया है अटैचमेंट अगर प्रॉपर होगा, जब आपका काइनेटोकोर में प्लस में माइक्रोट्यूब्यूल में प्रॉपर अटैचमेंट है तो मतलब ये स्टेबल होंगे, कहीं भागेंगे नहीं, काइनेटोकोर माइक्रोट्यूब्यूल पे ही जाएगा। लेकिन अगर ये प्रॉपर अटैच्ड नहीं हुआ है तो क्या होगा, डीस्टेबलाइज्ड होगा। डीस्टेबलाइज होगा मतलब कि कहीं का कहीं भागेगा। तो ये होता है स्टेबलाइजेशन एंड डीस्टेबलाइजेशन।
तो भाई ऐसे आपके सेपरेशन हो जाते हैं क्रोमोसोम के। अब इसके बाद कहानी शुरू होती है कोहेजन एंड कंडेंसेशन की या कंडेंसिन की। एक्चुअली होता क्या है ना कि मैंने आपको बता दिया कि स्पिंडल फाइबर बना लिए, सेपरेशन कर लिया, लेकिन ये जो फॉर्मेशन है कि स्पिंडल फाइबर बना देना, सेपरेशन कर देना, ये इतनी आसानी से नहीं होता। यहाँ पर कुछ और प्रोटीन भी काम करते हैं जो काइनेटोकोर को या फिर जो आपका सेपरेशन के दौरान जो काइनेटोकोर से सेपरेशन हो रहा है वहां पर कोहेजिन एक प्रोटीन होता है, उसको कट करने का काम करते हैं। तो अभी मैंने आपको थोड़ा बेसिक सेपरेशन बता दिया, लेकिन हम थोड़ा सा डेप्थ में पढ़ेंगे कि सेपरेशन कैसे होता है। जानने से पहले अभी पांच मिनट दो मिनट का ब्रेक लीजिए, उसके बाद हम ये टॉपिक शुरू करेंगे, ठीक है।
बिल्कुल, अगर आप अरोरा काइनेज की बात करें और स्टेबलाइजेशन की बात करें तो दोनों दूर दूर होंगे। एनडीसी 80 और बी के लिए आपको दूर दूर रखना पड़ेगा, तब जाके स्टेबलाइजेशन होगा, क्योंकि दोनों दूर रहेंगे तभी जाके तो फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा, फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा, सारे के सारे आपके अलग अलग रहेंगे, स्टेबलाइज रहेंगे। चलिए अब हम कोहेजिन और कंडेंसिन, तो कोहेजिन का स्ट्रक्चर कल मैंने आपको अच्छे से समझा दिया था कि क्या क्या इस स्ट्रक्चर में होता है। अगर आप कंडेंसिन की बात करें तो ये भी बिल्कुल वैसा ही होता है, बस डिफरेंस आ जाता है कुछ प्रोटीन का। कौन से प्रोटीन का? जैसे यहाँ होता है S M C two and four, यहाँ पे वन एंड थ्री होता है, ठीक। तो दोनों में यहाँ डिफरेंस आएगा। नीचे की तरफ अगर आप हेड एरिया की बात करें तो ये कहलाता है हेड, तो हेड में भी डिफरेंसेस आएंगे। हेड में क्या क्या डिफरेंसेस आने वाले हैं कि जहां S C C one and three था, यहां पर कैप एच एच टू रहेगा, जी जी टू होगा, और लास्ट में वेपेल दोनों के पास रहता है, लेकिन पी डी एस फाइव की जगह यहां आ जाता है D two and D three. तो ये आपके कंडेंसिन है, नाम से पता चल रहा है क्रोमोसोम कंडेंसेशन में ये हेल्प करने वाला है। ये कोहेसिन है, मतलब सिस्टर क्रोमेटिड को साथ में रखेंगे। तो काम कैसे करते हैं दोनों? अगर आप कोहेजिन की बात करें तो कल हमने कैसा था, ये पूरी की पूरी एक माला जैसी बनाई थी और इस माला को किसके ऊपर डाल दिया था, कुछ इस तरीके से सिस्टर क्रोमेटिड के ऊपर। तो जब सिंथेसिस हो रहा था तो ये कुछ इस तरीके से डली हुई थी। लेकिन कंडेंसिन दो फॉर्म में होते हैं, सेकंड एंड फर्स्ट। तो कंडेंसिन सेकंड की आप बात करें तो ये प्रोफेज से कंडेंसेशन शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ एक्सिस का फॉर्मेशन करते हैं पहले तो, तो ये आपका क्या होगा, क्रोमेटिड होगा। क्रोमेटिड मतलब कि आप इसको क्रोमोसोम कह सकते हैं। तो ये स्ट्रक्चर क्या है, क्रोमोसोम है।
तो ये क्या करेगा कि यहाँ एक्सिस में अरेंज होता है, ये कभी यहाँ बीचों बीच नहीं जाता। जो बीचों बीच जा रहा है वो कौन सा होगा आपका, कोहेजिन होगा, जैसा कि वहां डायग्राम में भी दिख रहा है आपको। और ये जो एक्सिस में है लाइक that, ये वाला स्ट्रक्चर ये कहलाता है आपका कॉन्डेंसिन। तो अगर आप कॉन्डेंसिन सेकंड की बात करें तो प्रोफेज में, और जैसे ही आप प्रो मेटाफेज में आएंगे, थोड़ा और सेल डिवीजन की तरफ जाएंगे, तो पूरे क्रोमोसोम को हाईली कंडेंस किया गया है और ज्यादा एक्सिस बने हैं। तो ये जो आपके एक्सिस हैं कुछ यहाँ पे, तो ये वाला स्ट्रक्चर आपका सेकंड होगा, और जो एकदम एक्सिस पे है ये वाला स्ट्रक्चर, ये होंगे आपके कॉन्डेंसिन या कंडेंसिन फर्स्ट, और यहाँ पर ये होगा आपका सेकंड। तो कुछ इस तरीके से जब एक्सिस की बात करें तो कंडेंसिन आएगा और बीचों बीच की बात करें तो कोहेसिन आएगा। ठीक, अब आगे हमें कहानी देखनी है, थोड़ा सा जान लीजिए उससे पहले कोहेसिन और कंडेंसिन में क्या क्या डिफरेंसेस होते हैं। तो जो बताया वही थोड़ा लैंग्वेज फॉर्म में यहाँ डाल दिया है, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक हैं जिससे डायरेक्ट सेक्शन बी में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो कोहेसिन बेसिकली क्या होता है, मीडिएटेड सिस्टर क्रोमेटिड कोहेजन, जो इंश्योर करता है प्रॉपर क्रोमोसोम बाइंडिंग और सेग्रीगेशन के लिए। जब क्रोमोसोम सेग्रीगेशन की बाइंड बात करते हैं तब जाके ये कोहेसिन को ही कट किया जाता है। कंडेंसिंग की बात करें तो ये कंपैक्ट करेगा क्रोमोसोम को, मतलब कंडेंसेशन में काम आएगा। स्ट्रक्चर की बात करें तो रिंग लाइक स्ट्रक्चर था जिसमें एस एम सी वन होगा, थ्री होगा, आर ए डी ट्वेंटी वन और एस एस सी थ्री यहाँ पे था। यहाँ पर वन थ्री की जगह एस एम सी टू होगा, फोर होगा, कैप था, कैप एच था, एच टू था। सेल साइकिल की बात करें तो ये एस फेज में स्पेशली एक्टिव होता है during S phase to anaphase. और अगर आप इसकी एक्टिविटी की बात करें तो ये प्रोफेज से टीलोफेज, क्योंकि कंडेंसेशन जहां से शुरू होगा वहीं से होगा, तो यहाँ पर डीएनए सिंथेसिस के दौरान कोहेजिन पहना दिया गया था उसके पहले ही, और यहाँ पे कंडेंसेशन जब से शुरू होगा मतलब प्रोफेज से टीलोफेज तक, तो यहाँ पे ये काम किया जाएगा। क्रोमोसोम इंटरेक्शन की बात करें तो ये सिस्टर क्रोमेटिड को होल्ड करके रखता है और ये बाइंड होता है टू द क्रोमोसोम और इंड्यूस करता है प्रॉपर सुपर कॉइलिंग। रेगुलेशन की बात करें तो इसका रेगुलेशन सेपरेज के थ्रू होता है, यहाँ पर फॉस्फोराइलेशन किया जाता है। जब भी कंडेंसिन को हटाना रहता है तो उस पर आप फॉस्फोराइलेशन करा देते हैं। कॉम्प्लेक्स टाइप की बात करें तो सिंगल कोहेजिन कॉम्प्लेक्स होता है, ये टू टाइप के होते हैं, कंडेंसिन वन और कंडेंसिन टू।
लोकलाइजेशन की बात करें तो प्राइमरली सेंट्रोमियर पे ये सबसे पहले पूरे तरफ प्रेजेंट थे, लेकिन एट द लास्ट ये सेंट्रोमियर पे प्रेजेंट होते हैं। और अगर कंडेंसिन की बात करें तो ये throughout the chromosome present होंगे, ठीक, स्पेशली एट द एक्सिस। तो ये टाइप है। अब जरा इस डायग्राम को देखिएगा, इस डायग्राम में सिंपल बताया गया है कि क्रोमोसोम का सेपरेशन होना है। तो अब से जो आपकी स्लाइड चलने वाली है बिल्कुल सिंपल है, वही सेपरेशन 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 पे। तो सेपरेशन में आप ऑलरेडी समझ गए कि स्पिंडल फाइबर अटैच्ड होंगे काइनेटोकोर से और सेपरेशन हो जाएगा। लेकिन थोड़ा सा अंदर की मैकेनिज्म जाननी है कि क्या कोई एंजाइम है, क्या कोई प्रोटीन है, तो बस वो ही अब जानना है आपको। तो ये क्या थी आपकी, पूरा क्रोमोसोम था। क्रोमोसोम है तो क्या है, सिस्टर क्रोमेटिड होंगी। तो सिस्टर क्रोमेटिड होंगी तो क्रोमोसोम मतलब कि एन जो है वो आपका वन है, लेकिन अगर आप क्रोमेटिड की बात करें तो सी दो है, that is one sister chromatid and second chromatid. और आपस में ये कैसी हैं, अटैच्ड हैं एक दूसरे से। क्यों अटैच्ड हैं? क्योंकि इनके पास है कोहेजिन, तो ये कोहेजिन से अटैच्ड हैं। सबसे पहले सी डी के वन आएगा। सी डी के वन मतलब कि आपका एम फेज का साइक्लिन सी डी के है ये, तो ये एम फेज का सी डी के, तो एम फेज सी डी के जैसे ही आया तो ये क्या करेगा, सी डी के है तो फॉस्फोराइलेशन कराएगा, फॉस्फोराइलेशन कराएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज और होती है, एक चीज क्या होती है कि एक प्रोटीन जो था, अगर आपको याद आ रहा हो P P two A, that is protein phosphatase two A, जिसे स्ट्रोगोशिन भी कहा जाता है। तो ये क्या करता था, सेंट्रोसोम पे अटैच्ड हो जाता है। तो ऐड होता है पहले स्टेप में, दैट इज ऐड किया जाएगा प्रोटीन फॉस्फेटेज टू ए के लिए, कहां पे, एट सेंट्रोमियर, तो यहाँ पे अटैच कर दिया जाएगा। फिर आपका पोलो लाइक वन और अरोरा काइनेज भी आएंगे जो फॉस्फोराइलेशन कराएंगे और कोहेजिन आपकी हट जाएंगी। तो यहां पर क्या होगा, सेकंड स्टेप में रिमूव हो जाएंगी कोहेजिन, रिमूव। यहां पर अगर आप देखेंगे दीज आर कोहेजिन, इनको शायद लिखा नहीं है, यहाँ पे लिखा हुआ है, खैर लिख देते हैं। अब रिमूव हो गई, तो कोहेजिन जैसे ही आपकी रिमूव हुई तो आप देख रहे हैं एक्सिस की रिमूव हुई है, लेकिन जो बीच में है, बीच वाली सेंट्रोमियर वाली प्रेजेंट है और यहीं पे तो हमें रखना है जोड़ के। तो अगर आप स्टार्टिंग में देखें तो ये स्ट्रक्चर चिपका सा था एक दूसरे से, यहाँ पे आपकी जो क्रोमेटिड है वो पूरे तरीके से फैल चुकी हैं, केवल और केवल सेंटर या सेंट्रोमियर से अटैच्ड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपने पीपी टू ए ला के रख दिया था। फिर आपका एक प्रोटीन आएगा सेपरेज, तब ये सेपरेज यहां पर कट करेगा कोहेजिन को।
तो सेंट्रोमियर की कोहेजन को, सेंट्रोमियर पे प्रेजेंट होने वाला कोहेसिन, इसको कट कौन करता है? सेपरेज करता है। बाकी सब अरोरा काइनेज, पोलो काइनेज के फॉस्फोराइलेशन से हट जाएगा, लेकिन जो सेंट्रोमियर पे प्रेजेंट होता है वो केवल और केवल सेपरेज की कटिंग के थ्रू ही कट होगा। तो बस अब इसी सेपरेज के बारे में थोड़ा सा जानना है कि ये कैसे एक्टिव होगा, कैसे इनएक्टिव होगा, ठीक। और बाकी नीचे अगर आप देखें तो वही चीज लिखी हुई है एंड में एस फेज के, और जब जी टू फेज में आएंगे तो पूरी की पूरी सिस्टर क्रोमेटिड अनकंडेंस्ड होती हैं और साथ ही साथ कोहेजिन यहाँ पर अटैच्ड कर दिया जाता है। Beginning of the prophase condense किया जाएगा इन क्रोमेटिड के लिए जो आपस में कनेक्ट होंगी। Middle of the prophase cohesin को रिमूव किया जाएगा और एनाफेज के दौरान सेंट्रोमियर में जो कोहेजिन है उसको क्लीव किया जाएगा, सेपरेट किया जाएगा बाय सेपरेज। तो अगर आप देखें जी वन फेज में, तो जी वन फेज में सबसे पहले शोगोशिन प्रोटीन होगा जो रिक्रूट किया जाएगा पीपी टू ए सेंट्रोमेरिक रीजन में। सेंट्रोमेरिक रीजन में जैसे ही होगा, साथ ही साथ सीडी के एक तरीके का काइनेज है जो कि ट्रिगर कर रहा है क्रोमोसोम कंडेंसेशन के लिए। अर्ली प्रोफेज और मेटाफेज की अगर आप बात करें तो फॉस्फोराइलेशन होगा पोलो और अरोरा काइनेज के थ्रू, जिससे पूरी की पूरी क्रोमेटिड को हटा दिया जाएगा एक्सेप्ट जो कि पीपी टू ए के साथ क्या थी, अटैच्ड थी। देन आपका एना, एनाफेज के साथ सेपरेज आएगा जो क्लीव करेगा सेंट्रोमेरिक कोहेजिन के लिए और फिर रिलीज हो जाएंगी सिस्टर क्रोमेटिड और सेपरेशन होगा। नोट में लिखा है अगर आप एस सी सी वन में म्यूटेशन करा दें तो क्लीवेज नहीं होगा, सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट नहीं होंगे। तो जो डायग्राम में है वो यहां पर लिखा है। अब जरा देख लीजिए उसी कॉम्प्लेक्सेस के बारे में, क्योंकि सेपरेज को क्या अब क्वेश्चन आना चाहिए क्या सेपरेज ऑल टाइम एक्टिव होता है? एक्टिव होता है तो कैसा होता है, इनएक्टिव होता है तो कैसा होता है, तो उसके बारे में जानना है। तो पहला जो आपका कॉम्प्लेक्स है जिसे कहा जाता है S C F complex, although ये यहाँ काम नहीं करता है लेकिन डायग्राम इसीलिए रख दिया गया है क्योंकि ये आपका यूबीक्यूटिन लाइगेज है। एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स भी आपका यूबीक्यूटिन लाइगेज होता है। दोनों का काम डिग्रेडेशन में होता है। एस सी एफ किस किस को डिग्रेड करा रहा था, अगर कल की क्लास में याद है, पी ट्वेंटी सेवन के लिए और एस आई सी के लिए, दोनों को डिग्रेड करा रहा था जब हम एस फेज रेगुलेशंस पढ़ रहे थे। और एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स भी डिग्रेड कराता है किसको, एक तो साइक्लिन बी के लिए और साथ ही साथ सेपरेज को डिग्रेड नहीं कराता, सेपरेज को सेपरेट करेगा, फ्री करेगा, तो डिग्रेड करा रहा है सेक्यूरिन के लिए।
ठीक, तो अगर आप स्ट्रक्चर देखें तो कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर था। एससीएफ में एसकेपी एक रीजन होता है, सी यू एल वन एक रीजन होता है, ये यूबीक्यूटिन होता है, ई टू ई वन यहाँ प्रोटीन थे, आर बी एक्स वन और ये आपका टारगेट प्रोटीन होगा जिसका कराना है डिग्रेडेशन, जो एफ बॉक्स से बाइंड करता है। ये कल हमने देखा था। अगर आप इस एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स की तरह पाए तो यहाँ पर ये टारगेट प्रोटीन होगा, कुछ इस तरीके से यहाँ पे यूबीक्यूटिन कैटालाइटिक मॉड्यूल्स होते हैं और यहाँ पर स्पेसिफिक डिटरमाइनिंग मॉड्यूल होता है जो इस प्रोटीन को बाइंड करेगा, एसोसिएट होगा। तो ये आपका एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स का एक स्ट्रक्चर होता है। अब जो आपका एससीएफ है ये भी आपका लाइगेज है, इसमें कुछ आपके सेंट्रल क्यूलिन स्कैफोल्ड होते हैं जिसे Q, अ, सी यू एल वन कहा जाता है, आर बी एक्स जिसे रिंग फिंगर कंटेनिंग बॉक्स भी कहा जाता है ये प्रेजेंट होगा। साथ ही साथ ई टू यूबीक्यूटिन कॉन्जुगेटेड एंजाइम यहाँ प्रेजेंट होता है, एस के पी वन प्रोटीन होगा, एफ बॉक्स से सबस्ट्रेट बाइंड कर रहा था और कुछ इस तरीके से दूसरा जो एस, अ, के पी टू था ये ल्यूसीन रिच होता है जो टारगेट प्रोटीन से बाइंड करेगा, इसको फॉस्फोराइलेट करा देगा और फिर आपका पूरा क्या हो जाएगा, प्रोटीन डिग्रेडेशन। इसे कल हमने देखा था। अगर आप बात करें एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स की, जिसे ई थ्री लाइगेज कहा जाता है, इसमें तेरह से लेके या थर्टीन फोर्टीन सब यूनिट का बना हुआ होता है, organise into scaffolding, substrate binding और कैटालाइटिक बाइंडिंग डोमेन यहाँ प्रेजेंट होते हैं। साथ ही साथ ये जो आपका एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स होता है इसकी एक्टिविटी डिपेंड करती है सी डी सी ट्वेंटी और सी डी एच वन के ऊपर, सी डी सी ट्वेंटी और सी डी एच वन के ऊपर। तो अगर आप इस डायग्राम को देखें तो इनिशियली एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स ऐसे ही एक्टिव नहीं होता, इसको एक्टिव होने के लिए चाहिए रहेगा सी डी सी ट्वेंटी या सी डी एच वन। तो जब सी डी सी ट्वेंटी इसके साथ बाइंड करेगा तो ये क्या करता है, सेक्यूरिन को कट करेगा। समझिएगा, anaphase promoting complex plus C D C twenty तो सेक्यूरिन की कटिंग होगी, और वहीं पर anaphase promoting complex plus C D H one तो जो आपकी माइटोटिक साइक्लिन रहेगी दैट इज साइक्लिन बी, इसका डिग्रेडेशन होगा, और जी फेज की जो साइक्लिन रहेगी दैट इज फोर सिक्स या फिर आपका आता है यहाँ पर डी ई ए, तो ये मोस्ट ऑफ सब साइक्लिन का डिग्रेडेशन कराता है। डी को हटा दीजिए, ई और ए स्पेशली होता है। तो ये कुछ इस तरीके से आपका डिग्रेडेशन करता है। लेकिन जब आप सेक्यूरिन और यहाँ पे साइक्लिन बी का डिग्रेडेशन भी होगा, सेक्यूरिन प्लस साइक्लिन बी। तो अगर आप यहां पर आएंगे मेटाफेज टू एनाफेज ट्रांजिशन, तो आपको सीडीसी ट्वेंटी की जरूरत होगी एनाफेज के साथ। एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स के साथ किसकी जरूरत होने वाली है? सीडीसी ट्वेंटी की। तो एनाफेज कॉम्प्लेक्स अलग-अलग टाइम पे सीडीसी ट्वेंटी, सीडीएच वन के साथ बाइंड करके अलग-अलग फेज में डिफरेंट एक्टिविटी को शो करेगा, लेकिन हर जगह डिग्रेडेशन का ही काम करेगा। तो ये कल वाला डायग्राम था जिसे मैंने कहा था कि हम इसे अगली क्लास में फिर से देखेंगे, तो जरा समझने की कोशिश करिएगा क्योंकि ये पूरा कंपाइल्ड डायग्राम है जिसमें सारी सेल फेजेस दी गई हैं। तो एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स का काम कहां कहां होना है। अब सबसे पहले अगर आप देखें कि एक्टिव, ये एक्टिव तब होगा जब इसके पास इसका दोस्त हो, और दोस्त कौन है? C D H one. तो एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स यहाँ सी डी एच वन के साथ अटैच्ड है। तो जब ये अटैच्ड है मतलब ये एक्टिव है। एक्टिव है तो क्या करेगा? डिग्रेड करेगा। डिग्रेड किसे करेगा? ऑल्दो ये इसकी एक्टिविटी यहां पर शुरू हुई है एम फेज में, तो ये एम फेज में कौन सा साइक्लिन होता है? साइक्लिन बी। तो साइक्लिन बी को ये डिग्रेड करेगा। एट द सेम टाइम ये एक्टिव रहा आता है, और कब तक एक्टिव रहता है? जब तक कि ये एस फेज में ना पहुंच जाए। तो एस फेज के भी अगर यहां पर इसको साइक्लिन मिलेंगे जी वन फेज में, तो उनको भी ये क्या करेगा? डिग्रेड कराए रहता है। तो जैसे ई, ए और बी, इनको क्या कहता है? डिग्रेड करता रहता है। लेकिन इनकी जरूरत कब बढ़ने वाली है? एस फेज में। तो अब एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स को क्या कर दिया जाएगा कि इनएक्टिव करेंगे। तो इनएक्टिव कैसे करेंगे? इनएक्टिव करने के लिए जरूरी है, इनएक्टिव करने के लिए जरूरी है फॉस्फोराइलेशन। तो फॉस्फोराइलेशन किसके ऊपर? सी डी एच वन के ऊपर। सी डी एच वन पे ये फॉस्फोराइलेशन हुआ तो ऑटोमेटिक ये भाग जाता है, हट जाता है एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स से, हट जाएगा, कॉम्प्लेक्स हो गया इनएक्टिव, इनएक्टिव हो गया तो ये जो साइक्लिन है ये कैसी हो जाएंगी आपकी? स्टेबल हो जाएंगी। जब ये स्टेबल हो जाएंगी तो ठीक है भाई, इस फेज में हमें स्टेबल करना था तो जहां स्टेबल करना था वहां पे हो गया। फॉस्फोराइलेशन किसके थ्रू होगा? होगा आपके सी डी के टू के थ्रू। अब ये आपका इनएक्टिव रहा आया, इनएक्टिव रहा आया, इनएक्टिव, इनएक्टिव, इनएक्टिव। अब जब ये फिर से पहुंचा एनाफेज में, तो एना मेटाफेज में, तो मेटाफेज से जब एनाफेज में जाना है तो फिर इसकी जरूरत पड़ी। इसकी जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि अब हमें सेक्यूरिन को कट करना है, सेक्यूरिन को डिग्रेड करना है। तो सेक्यूरिन डिग्रेडेशन के लिए सी डी एच वन से काम नहीं चलेगा, C D C twenty add करना पड़ेगा, तब सी डी सी ट्वेंटी को ऐड किया जाता है। सी डी सी ट्वेंटी को ऐड करेंगे, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स हो गया एक्टिव, एक्टिव हो गया तो सेक्यूरिन को डिग्रेड कर देगा और साइक्लिन बी को भी डिग्रेड करता है। तो कुछ इस तरीके से अलग अलग स्टेज में ये आपका बाइंड करता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए, इसको जरा हम अगर समराइज कर दें कि सबसे पहले anaphase promoting complex plus C D H one, ये है आपका active. Anaphase promoting complex plus C D C twenty again active. अगर आप फॉस्फोराइलेशन करा दें तो हो जाएगा ये कॉम्प्लेक्स इनएक्टिव, इनएक्टिव। तो अगर आप इतनी चीज समझ गए हैं कि ड्यूरिंग डीफॉस्फोराइलेशन एक्टिव होगा, फॉस्फोराइलेशन में इनएक्टिव होगा, तो कहानी आती है कि कहाँ किसकी जरूरत पड़ने वाली है। तो A P C plus C D H one, ये आपका एक्टिविटी की बात करें तो एम से कंप्लीट जी वन फेज तक रहता है, और ये कहां तक रहेगा, अप टू एस फेज। और अगर आप A P C plus C D C twenty की बात करें तो ये आपका कब एक्टिव होने वाला है, मेटाफेज टू एनाफेज। आ गया समझ में? तो कुछ इस तरीके से इसकी कहानी होती है। तो ये साइक्लिक फॉर्म में नहीं आएगा, ये काम कुछ इस तरीके की मैकेनिज्म में आता है। हाँ बिल्कुल जीवन की साइक्लिन पे पड़ेगा। और जीवन की कौन सी साइक्लिन, क्योंकि देखिए आपने डायग्राम अगर ध्यान से देखें तो जो ये किस किस को डिग्रेड करता है, साइक्लिन ई को, साइक्लिन ए को और साइक्लिन बी को। तो जीवन में आपकी कौन सी साइक्लिन रहेगी, जीवन में साइक्लिन रहने वाली है आपकी डी, तो डी तो आपकी कैसी रहेगी, बची हुई रहेगी। लेकिन अगर जी वन में मान के चलिए ई है, ए है और बी है, तो उनको डिग्रेड कर देगा, और डिग्रेड कर देगा तो अच्छा ही करेगा, क्योंकि जी वन में तो जरूरत ही नहीं है उनकी, तो अच्छा कर रहा है ना। जी वन में जब जरूरत ही नहीं है तो हम फिर क्यों ई, ए और बी को रखें। यहाँ पे तो डी की जरूरत है तो डी को नहीं डिग्रेड कर रहा है, डी तो रहेगा ही। हाँ, जब यहाँ पे आएगा फॉस्फोराइलेशन करा दिया जाए, ये इनहिबिट हो जाएगा, इनहिबिट हो जाएगा, साइक्लिन ई, ए और बी आपके स्टेबल हो जाएंगे। बिल्कुल जो आपका सी डी सी ट्वेंटी होता है, नॉट ट्वेंटी फाइव, तो सी डी सी जो आपका ट्वेंटी है उसको फॉस्फोराइलेशन उस पर करा देंगे तो वो रिमूव हो जाएगा, भाग जाएगा। ठीक, अब क्वेश्चन आएगा ऐसी मैकेनिज्म से, 2023 में भी इससे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन आया है। तो अगर आप एनाफेज से मेटा, मेटाफेज से एनाफेज में आए हैं तो आपको सी डी सी ट्वेंटी चाहिए रहेगा, सी डी एच वन का यहाँ काम नहीं है। तो सी डी सी ट्वेंटी कुछ इस तरीके से जब एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स के साथ बाइंड है तो ये एक्टिव है, एक्टिव है तो क्या करेगा, यूबीक्यूटिन लाइगेज है तो डिग्रेडेशन कराएगा। किस किस का डिग्रेडेशन कराएगा, साइक्लिन बी का, और साथ ही साथ डिग्रेडेशन करा देगा सेक्यूरिन का। तो ये देखिए इसने टैग ऐड कर दिए हैं, ये क्या है, यूबीक्यूटिन के टैग ऐड करता है। तो जैसे यूबीक्यूटिन का टैग ऐड कर देगा सेक्यूरिन पे तो आगे चल के प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन हो जाता है, तो डिग्रेडेशन हो जाएगा। जैसे डिग्रेडेशन हो जाएगा तो आपका सेपरेज फ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर एक्टिव है सेपरेज, जब सेपरेज आपका एक्टिव है तो आगे चल के ये क्या करेगा, यहाँ पर जो सेंट्रोमियर पे कोहेजिन है उनको कर देगा डिग्रेड, क्लीव कर देगा और सेपरेट हो जाएंगी सिस्टर क्रोमेटिड। ठीक, तो जो बात आपको अभी बताई गई है वो यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल में लिखा हुआ है, तो जरा समझिए। सबसे पहले आपका क्या है, क्रोमेटिड है, और ये क्रोमेटिड किसके साथ हैं, कोहेसिन के साथ। अब अगला काम क्या है कि आएगा एपीसी सीडीसी ट्वेंटी के साथ। तो जैसे ही ये सीडीसी ट्वेंटी के साथ आया तो यहां पर क्या हो रहा है, सेक्यूरिन को डिग्रेड किया जा रहा है and separase free होगा। तो फ्री कर दीजिए सेपरेज को, सेपरेज फ्री। जैसे ही सेपरेज फ्री हुआ तो आगे चल के क्या होगा कि सेपरेज क्लीव करेगा कोहेसिन के लिए। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो लास्ट में आपका हेड एरिया था सेपरेज यहाँ पे क्लीव कर देगा। जैसे ही क्लीव यहाँ से तोड़ेगा, ये पूरी की पूरी जो रस्सी है, ये पूरी की पूरी जो डोर है, ये हट जाएगी और फिर अब आपकी सिस्टर क्रोमेटिड पूरे तरीके से सेपरेट हो जाती है। कुछ इस तरीके की भाई कहानी होती है आपकी। तो जो आपको बताया गया है वो यहाँ लिखा हुआ है कि इनहिबिशन ऑफ द सेपरेज, तो सेपरेज का सबसे पहले इनहिबिट होता है। इनहिबिशन किसके थ्रू रहता है? सेक्यूरिन के थ्रू। तो सेक्यूरिन इसको इनहिबिट किए रहेगा। जो माइटोटिक सीडीके होते हैं ऑल्सो इनहिबिट करते हैं सेपरेज के लिए थ्रू फॉस्फोराइलेशन। अब एपीसी को बुलाया जाएगा और कहा जाएगा कि आप सीडीसी ट्वेंटी के साथ आइए और एक्टिव हो जाइए और यूबीक्यूटिन के टैग ऐड कर दीजिए सेक्यूरिन पे। तो जैसे ही यूबीक्यूटिन का टैग होगा तो यूबीक्यूटिनेशन हो जाएगा सेक्यूरिन का, सेपरेज आपका फ्री हो जाएगा। At the same time mitotic CDK की एक्टिविटी भी डिक्रीज होगी। जैसे ही सेपरेज फ्री हुआ तो क्लीव कर देगा एसएससी वन सब यूनिट्स को और आपका कोहेजिन जो है वो हट जाएगा और पूरा क्रोमेटिड सेपरेट हो जाता है। तो बस भाई यही कहानी यहाँ पर लिखी हुई है। इसी को पूरा Vedemy कैप्सूल के फॉर्म में लिख दिया है कि सेपरेज है जो एक प्रोटीएजेस है जो क्लीव करता है एससीसी सब यूनिट ऑफ कोहेजिन को। बिफोर एनाफेज ये सेपरेट आपका इनहिबिट रहेगा सेक्यूरिन के साथ। सेक्यूरिन एक प्रोटेक्टिव शील्ड प्रोवाइड कराता है और साथ ही साथ प्री मैच्योर कोहेजिन क्लीवेज को प्रिवेंट करता है। फिर C D K one cyclin B की बात करें, ये फॉस्फोराइलेट करे रहते हैं सेपरेज को, जिससे ये इनएक्टिव रहा है। C D C twenty anaphase आएगा, सेक्यूरिन को हटाएगा, सेक्यूरिन हटेगा, डिग्रेडेशन होगा, सेपरेज रिलीज, रिलीज होगा तो आगे चल के ये क्लीव करेगा S C C one unit को, आपका पूरा ब्रेकडाउन होगा कोहेजन सर्कल का और क्रोमेटिड सेपरेट हो जाती है। तो वही कहानी फिर लिख दी गई है। ऑल्दो ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपको दो दो तीन तीन बार बताया जा रहा है कि यहाँ पे याद हो जाए। तो समझ गए कैसे काम करता है, बहुत सिंपल है, रट जाना चाहिए ये टॉपिक।
तो कुछ इस तरीके से ये कहानी आपकी जा रही है। अगर आप देखें माइटोसिस में भी ऐसा ही कुछ हो रहा है कि भाई माइटोसिस में ये आपके पूरे स्पिंडल फाइबर अटैच्ड थे, सेपरेशन सेपरेज से होगा। मियोसिस में थोड़ी अलग कहानी होगी। अलग कहानी ऐसा नहीं कि बहुत अलग कहानी होने वाली है, क्योंकि मियोसिस में हमने दो चीजें पढ़ी थी, एक तो मेटाफेज वन और दूसरा मेटाफेज सेकंड। तो मेटाफेज में एनाफेज वन में होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन हो रहा था और फिर एनाफेज सेकंड में आपका क्या हो रहा था, सिस्टर क्रोमेटिड का। तो ये जो आपने बनाया है, ये जो पूरा यहाँ पे आपने एक पीपी, पीपीए टू प्रोटीन लगाया था, कहाँ पे, सेंट्रोमियर पे, जिससे कोहेजन आपकी स्टेबल रही आए, वहीं पर आपका पूरे तरीके से कोहेजन बाइंड करके रखें, उसको आपको एनाफेज सेकंड तक बचाए रखना है। तो बचा के कौन रखता है, रैक एट। तो रैक एट प्रोटीन यहाँ पर एक्स्ट्रा आ जाता है। एक्स्ट्रा क्या होगा कि यहाँ पर आपका सेपरेज भी होगा, पीपी टू ए भी प्रोटीन यहाँ प्रेजेंट होगा। तो सबसे पहले एनाफेज वन में होमोलोगस क्रोमोसोम, एनाफेज सेकंड में आपका सेपरेज काम करेगा। तो यहाँ पे भी सेपरेज सेपरेट करेगा होमोलोगस क्रोमोसोम, यहाँ भी आपका कुछ इस तरीके से सेपरेट, सेपरेज ही सेपरेट करेगा किसको, सिस्टर क्रोमेटिड को। लेकिन रैक एट आपका यहाँ पर एक्स्ट्रा होता है क्योंकि दो फेजेस चल रही होती हैं। तो ज्यादा यहाँ ऐसा नहीं कि बहुत भारी भरकम इंफॉर्मेशन है, ये माइटोसिस के बारे में है जिसमें ऑलरेडी हमने देखा हुआ था कि शुगुशीन था एक आपका फॉस्फेटेज, प्रोटीन फॉस्फेटेज, जिसे पीपी, ये सारे नाम सेम ही थे, सेंट्रोमियर पे जाएगा, जिससे क्या होगा कि जो पोलोकाइनेज, अरोरा काइनेज अगर फॉस्फोराइलेशन कर रहे हैं तो उनका ज्यादा इफेक्ट ना पड़े सेंट्रियोल पे, सेंट्रो, सेंट्रोमियर पे। फिर इसके बाद मियोसिस की कहानी देखेंगे तो यही होता है, बस यहाँ पर रैक प्रोटीन का एक अलग से लाइन लिखा हुआ है, तो जरा इसको देख लीजिएगा, ठीक। तो ये थोड़ी सी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। इसके बाद एक लास्ट चीज यहाँ पर बचती है, हमने चूंकि ट्रांजिशन देख लिया, जी टू एम मैंने आपको बता दिया, और उसके बाद मैंने आपको एक चीज और बता दी है यहाँ पे कि एनाफेज, मेटाफेज से एनाफेज ट्रांजिशन कैसे होगा। अब यहाँ पर ना ये एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर बता रहे हैं कि आपने पूरा मेटाफेज से जब एनाफेज करा दिया तो आपको माइटोसिस से बाहर निकलना है। तो बाहर निकलना है तो क्या करना पड़ेगा, माइटोटिक सीडीके को इनएक्टिवेट कराइए। माइटोटिक सीडीके मतलब सीडीके वन और साइक्लिन बी को डिग्रेड कराइए, तब जाके आप एम फेज से बाहर निकलेंगे, क्योंकि अगर ये दोनों डिग्रेड नहीं हुए तो आप एम फेज में ही रह आएँगे। तो जैसे ही डिग्रेडेशन होता है सीडीके वन और साइक्लिन बी का, तो स्पिंडल डिसअसेंबली, क्रोमोसोम डीकंडेंसेशन और न्यूक्लियर एनवेलप रिफॉर्मेशन हो जाता है।
स्पिंडल डिसअसेंबली, जो स्पिंडल फाइबर बने होते हैं डिसअसेंबल। क्रोमोसोम डी कंडेंस, जो आपने कंडेंसेशन करा था पूरा कैसे हो जाएगा, डी कंडेंस क्रोमेटिन फॉर्म में आ जाएगा और न्यूक्लियर एनवेलप रिफॉर्म करने लगेगी। तो मतलब आप क्या एम फेज से, डिवीजन फेज से बाहर की तरफ निकल रहे हैं, तो बस आपका एग्जिट हो जाएगा from the mitosis. Total 50% mitotic cyclin को डिग्रेड किया जाता है इस एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स सीडीसी 20 के थ्रू एम फेज में, जिससे जितना ज्यादा डिग्रेडेशन होगा तभी जाके आप पूरा खत्म कर पाएंगे एम फेज को। साथ ही साथ कुछ कंजर्व्ड प्रोटीन फॉस्फेटेज होते हैं जैसे सीडीसी 40, ये भी क्रूशियल रोल प्ले करते हैं second step of the mitotic CDK inhibition. तो आधे 50% का डिग्रेडेशन कर दिया जाएगा, 50% एम फेज के जो माइटोटिक सीडीके हैं उनको इनहिबिट करा जाएगा, जिससे सेल साइकिल कंप्लीट हो। तो कुछ इस तरीके से काम होता है। ये माइटोसिस है और ये आपका जीवन फेज है। तो अगर आप माइटोटिक सीडीके की बात करें तो यहाँ पर ये एसआईसी को इनहिबिट करेगा और anaphase promoting complex with CDH1 ये यहाँ पे माइटोटिक सीडीके को कर देगा इनहिबिट। साथ ही साथ आपका सीडीसी 40 है जो एक इंटरमीडिएट रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि एक्टिवेशन एंड एक्टिवेशन ये फॉस्फेटेज है, तो ये क्या करेगा, आपका डीफॉस्फोराइलेशन कराएगा। तो कुछ इस तरीके से जब सारी चीजें होती हैं तो बाहर निकल आते हैं। ये भी आपकी वही कहानी है कि mitotic CDK inactivation trigger exit from mitosis. तो ड्यूरिंग माइटोसिस जैसा कि आपको बताया है कि सीडी की एक्टिविटी इनहिबिट करी जाएगी, इनहिबिटर यही रहेगा आपका एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, एसआईसी भी रहता है, एसआईसी भी तो इनहिबिशन के लिए था। तो बस इन्हीं सबका यूज करके पूरे जो आपके माइटोटिक हैं उनको इनहिबिट किया जाएगा। फॉस्फेटेज होता है सीडीसी 40, ये भी कुछ इसी तरीके का काम करता है। तो कहानी वही है, एक बार देख लीजिएगा एक्टिवेशन इनएक्टिवेशन से related. Moral of the story है anaphase promoting complex CDH1 CDH20 collectively degradation करेंगे 50% का, कुछ को इनएक्टिव करेंगे, तो फिर सीधा आप माइटोटिक से एग्जिट कर जाओगे, एम फेज से एग्जिट कर जाओगे। ये एक डायग्राम है जिसमें कंप्लीट समरी है। इस डायग्राम को जरा देखिएगा, इसमें ना एक इवेंट के फॉर्म में लिखा है कि जी वन फेज में क्या है, एस में क्या है, जी टू में क्या है, एम में क्या है, सबका कुछ इस तरीके से कॉम्प्लेक्स लिखा हुआ है। तो इस डायग्राम का, इस डायग्राम को आपको इनरिच्ड करना है क्योंकि इसमें काफी सारी जगह मिलेगी आपको, तो सारी चीजों को कहाँ पे क्या फंक्शन हो रहा था जरा ऐड कर लीजिएगा, ठीक।
और एड अप कैसे करोगे, मेहनत तो कम करते हो। तो इसीलिए मैंने किया क्या है कि दोनों कल की क्लास का और आज की क्लास का दो मेगा कैप्सूल बनाया है, जिसमें मैंने शुरू से कहानी लिख दी है कि सबसे पहले आपका शुरू होना है जी वन एस ट्रांजिशन। तो जी वन एस ट्रांजिशन आपने कहां से शुरू करा था? रेटिनोब्लास्टोमा से। रेटिनोब्लास्टोमा के इनएक्टिवेशन से या उसके फॉस्फोराइलेशन से। तो वहां पे क्या ग्रोथ फैक्टर आया था अगर याद हो, जो मैप सिग्नलिंग कर रहा था, जिससे, जिसे एक्टिवेट कर रहा था फर्दर साइक्लिन डी और सी डी के फोर सिक्स न्यूक्लियस में गए थे, रेटिनोब्लास्टोमा को फॉस्फोराइलेशन कराया था, ई एफ टू रिलीज हुआ था, ई एफ टू ने आगे चल के ट्रांसक्राइब करा था साइक्लिन ई के लिए, सी डी की टू के लिए। साइक्लिन ई और सी डी के टू फर्दर से पॉजिटिव फीडबैक के थ्रू और फॉस्फोराइलेट करा दे रहे थे रेटिनोब्लास्टोमा को, जिससे आपको ultimately higher concentration of E and C D K two मिल रहा था। जब ये हायर कॉन्सेंट्रेशन में मिला तो रिस्ट्रिक्शन पॉइंट क्रॉस हुआ था, डीएनए रेप्लिकेशन, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन हो गया शुरू, that is called G one S transition. फिर जैसे ही एस फेज में आ गए थे, डीएनए बनना शुरू हुआ था, तो डीएनए जैसे ही बनेगा तो एस फेज में भी सीडी के साइक्लिन सबसे पहले इनको इनएक्टिव किया था, तो इनएक्टिव करने के लिए क्या था, एस आई सी था, और साथ ही साथ एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स और पी ट्वेंटी सेवन हमने पढ़ा था। साइक्लिन ई और इसको अगर आपको इनिशिएट में डुप्लीकेशन इसका शुरू हो गया था एस फेज में, और साथ ही साथ ये फॉस्फोराइलेट करा रहे थे, फिर डिग्रेडेशन हुआ, रिलीज हुए, डिसोसिएशन हुआ, तो ये सारा लाइन बाय लाइन कल की क्लास का पूरा लिख दिया गया है जो जो हमने पढ़ा। तो भाई ये बहुत इनरिच्ड स्लाइड है, तो इसको आप जरूर एक बार देख लीजिएगा। तो ये कहानी कहाँ पर खुद खत्म हो जाती है कि सेंट्रोमियर पे जो हमने कोहेजिन बाइंड करके रख दिए थे, कोहेजिन से सिस्टर क्रोमेटिड को बाइंड करके रखा था, ये वहां पे खत्म हुआ। तो ये कल की क्लास का मेगा कैप्सूल रहेगा। आज की क्लास में हमने माइटोटिक से शुरू किया था, तो सबसे पहले इसको वी वन इनिबिट करेगा, तो वी वन को हटाना था, C D C twenty five था जो क्लीव कर रहा था आपके इनिबिटरी फॉस्फेट को, फिर आपका कॉम्प्लेक्स हो गया एक्टिवेट। जब कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट हुआ तो हमने लेमिन का डिग्रेडेशन देखा, फ्रेगमेंटेशन होगा, सेपरेशन देख लिया, डुप्लीकेशन देख लिया, सेंट्रियोल का formation, spindle fibre, Aurora kinase आएगा जो थिकनेस बढ़ा रहा था पीएमसी की। आगे चल के अरोरा काइनेज रहेगा और ये काइनेटोकोर अटैचमेंट वाला पार्ट आ गया। अटैचमेंट करने के बाद असेंबली, पूरा सेपरेशन, सेपरेशन होने के बाद सेक्यूरिन का प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन, डिग्रेडेशन कराना है, सेपरेज फ्री होगा, क्लीव करेगा और फाइनल आपका मेटाफेज टू एनाफेज ट्रांजिशन। और इसके बाद सी डी सी फोर्टी के बारे में थोड़ा सा लिखा हुआ है।
तो भाई ये अगेन पूरा सीक्वेंस में है और ऐसा नहीं कि केवल ओवरव्यू है, बीच में हमने जो भी चीजें पढ़ी, चाहे वो आपकी अटैचमेंट थी चाहे कुछ भी थी, वो सारा इसमें लिखा हुआ है। तो कहने का मतलब ये है कि पूरा सेल साइकिल रेगुलेशन दो स्लाइड में लेके आए हैं। एक चीज साथ ही साथ मेन सारे पॉइंट लिखे हैं जितनी चीजें हैं। हाँ, सीडी के साइक्लिन हो सकता है कहीं पर मिसिंग हो, मिसिंग मतलब ऐसा नहीं कि लिखा नहीं होगा, हो सकता है लिखा हो जीवन साइक्लिन, तो ऐड कर लीजिएगा, डी साइक्लिन होगा। तो काफी इनरिच्ड है और सीक्वेंस में सारी चीजें, तो आप समझ जाओगे कि कहानी कहाँ से शुरू हुई। ठीक, तो ये रहा आपका पूरा सेल साइकिल रेगुलेशन। तो दोनों स्लाइड आपकी मेगा स्लाइड है, जब आप एक बार पढ़ लोगे तो इनको देख सकते हो। तो जहां भी कंफ्यूजन लगे कि कहाँ क्या शुरू हो, जैसे मैंने आपको बताया था कि ट्रांजिशन या फिर किसी भी चीज में अगर कोई कंफ्यूजन हो, इन दोनों का बढ़िया अच्छा प्रिंट आउट निकाल के और सामने रखिए, दो से चार बार देखेंगे सब समझ में आ जाएगा कि कहाँ क्या हो रहा है। तो भाई आज की क्लास के लिए इतना ही था।